Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. आज इस वीडियो में हमारे पास जो चैप्टर है वो है class 10th economics का चैप्टर। चैप्टर है Sectors of Indian Economy. जिस तरह से आपने Economics की बुक का पहला चैप्टर डेवलपमेंट उसे डिस्कस किया था एमसीक्यूज के फॉर्मेट में, हमने उसका Revision भी किया था पूरा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी समझे थे, ठीक उसी तरह से यह जो चैप्टर होने वाला है उसी अप्रोच के साथ में इस चैप्टर को भी हम पूरी तरह से डिस्कस करने वाले हैं। कोई भेदभाव नहीं करेंगे, दोनों ही चैप्टर हमारे लिए बराबर है, ठीक है। तो दोनों ही चैप्टर हमारे लिए बराबर है। Economics से दो चैप्टर आने वाले हैं, एक चैप्टर हो, हो चुका है और ये दूसरा चैप्टर आप लोगों के लिए, ठीक है। अब मेरी एक्सपेक्टेशंस क्या है आपसे, सुनते चलो पहले आराम से सारे, क्या कहते हैं ना कि डूज एंड डोंट्स बता देता हूं मैं आपको, फिर उसके बाद में हम क्या करने वाले हैं, जंप करेंगे किस चीज पे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे, बहुत सारे बहुत सारे एमसीक्यूज के ऊपर और बहुत सारा Revision. तो मेरी आपसे एक्सपेक्टेशन है कि आप लोगों ने एक बार अपने एंड पे थ्योरी पार्ट कंप्लीट कर लिया है। थ्योरी पार्ट कैसे, तो आपने क्या किया है, सारे क्वेश्चंस डिस्कस थ्योरी पार्ट में जितने भी वीडियोस हैं तो उन वीडियोस को देख चुके हैं, ठीक है। आ, आपको अब जैसे देखना है व्हाइट बोर्ड पे, स्मार्ट बोर्ड पे, वन शॉट, मर्ज्ड, ठीक है, पार्ट्स में जैसे भी देखना है, सारी चीजों पे वीडियो बना चुका हूं। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि आपने वो देख लिया है। अब आपने वो देख के एक बार अपना सिलेबस अपने एंड पे अगर कंप्लीट कर लिया ना, तो क्या है, तो आपको इस वीडियो में बहुत ज्यादा मजा आने वाला है, ठीक है। क्यों? क्योंकि अब आप अपने आप को टेस्ट करते चलोगे। सर हमने तो देखा ही नहीं है, कुछ बच्चे मुस्कुरा देंगे, अब क्या करें। तो जिन लोगों ने अभी तक थ्योरी पार्ट पे नहीं पढ़ा है कोई बात नहीं, आप इस सेशन के बाद में थ्योरी पार्ट पे एक बार सारी चीजों को जरूर देखना, जरूर पढ़ना, एनसीईआरटी को जरूर रीड करना। क्यों? क्योंकि एक जो रास्ता होता है ना, तो वो रास्ता वही रहने वाला है। आप क्या कर सकते हो, आप दौड़ लगा सकते हो, आप धीरे चल सकते हो, आप रेंग के जा सकते हो, लेकिन करना क्या होगा, रास्ता तो तय करना होगा। तो उसी तरह से आपको पढ़ना तो होगा, ठीक है, पढ़ना तो होगा। अब यह है कि अगर आपने पहले पढ़ लिया तो बहुत बढ़िया, नहीं तो इस सेशन के बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। ये प्रॉमिस करके इस सेशन को कंप्लीट करना। और चलो, तो अप्रोच वही रहने वाली है, बहुत सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के थ्रू ये जो चैप्टर है Sectors of Indian Economy से डिस्कस करेंगे हम, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं, जो थ्योरी पार्ट पे बन सकते हैं, आपके पीरियोडिक टेस्ट में जो क्वेश्चंस आ सकते हैं, उन्हें भी बताते चलूंगा। और साथ ही साथ क्या होगा, एक बार कंप्लीट Revision हो जाएगा, जिसे कुछ नहीं पता है उस चैप्टर के बारे में, उसे भी चैप्टर का कह सकते हैं एक जो बड़ी पिक्चर है चैप्टर की, वो समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो हम इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए इस चैप्टर के मैदान में कूदते हैं। अब चैप्टर का मैदान क्या है हमारा, देखो, तो अब आपको टॉपिक्स बताता हूं मैं। टॉपिक्स क्या है, Sectors of Indian Economy. तो क्या कह रहा है देखो, चैप्टर Indian Economy के कंटेक्स्ट में स्पेसिफिकली पढ़ेंगे, लेकिन इकोनॉमी जो है तो इंडिया की इकोनॉमी, यूएसए की इकोनॉमी, तो इकोनॉमी में कुछ तो कॉमन ट्रेट्स होते हैं ना। इकोनॉमी को आप कैसे समझोगे, तो इकोनॉमी के अलग अलग सेक्टर्स होते हैं, ठीक है। सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी में आप प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, ठीक है। तो on the basis of production अगर देखा जाए तो इकोनॉमी में आपको क्या देखने को मिलेगा, प्राइमरी सेक्टर होता है, सेकेंडरी सेक्टर होता है, टर्शरी सेक्टर क्या होता है, प्राइमरी सेक्टर क्या होता है, सेकेंडरी सेक्टर क्या होता है, टर्शरी सेक्टर क्या होता है, तीनों चीजें समझेंगे, ठीक। तो इस टॉपिक में आप ये सारा सब कुछ पढ़ते हो, फाइन। इस टॉपिक में आप ये सारा सब कुछ पढ़ते हो, तो एग्रीकल्चर से जुड़ा हुआ सेक्टर प्राइमरी हो गया हमारा, इंडस्ट्रीज से जुड़ा हुआ सेकेंडरी हो गया, सर्विसेज से जुड़ा हुआ टर्शरी सेक्टर हो गया, ठीक। फिर आप क्या करते हैं, आप तीनों सेक्टर्स को कंपेयर भी करते हैं। आप कंपेयर क्यों करते हैं, कंपेयर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्यों कंपेयर करना जरूरी है, क्योंकि इससे आपको क्या मिलेगा, एक आइडिया मिलेगा कि इकोनॉमी जो है, ठीक है, तो वर्ल्ड इकोनॉमी की बात कर लो, Indian Economy की बात कर लो, क्योंकि देखो Indian Economy को तो हम स्पेसिफिकली यहां डिस्कस करेंगे। अभी हम इन जनरल बेसिक्स किसका पढ़ रहे हैं, Economics का पढ़ रहे हैं इन दो टॉपिक्स में, ठीक है। तो Economics का जब आप Economics के जब आप बेसिक्स पढ़ रहे हो ना, तो वहां पे क्या है कि जो तीनों सेक्टर है उन तीनों सेक्टर में क्या है, इकोनॉमिक इकोनॉमिक एक्टिविटीज जो है वो एक जैसी नहीं होती है। कहीं पे इकोनॉमिक एक्टिविटीज ज्यादा है, कहीं पर इकोनॉमिक एक्टिविटीज कम है, ठीक है। तो और over the period of time क्या देखने को मिला, कहीं लोग काम कर रहे हैं कम, कहीं लोग ज्यादा काम कर रहे हैं। ये सारा सब कुछ आप इंडियन कंटेक्स्ट में पढ़ोगे, बाकी मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूं, ठीक है। अब आप Economics को कंपेयर कैसे करते हो, तो जैसे आपने डेवलपमेंट चैप्टर में क्या पढ़ के आए थे कि हाँ कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए हम क्या करते हैं, इनकम का क्राइटेरिया रखते हैं। तो वो इनकम कहां से आती है, ऊपर से बरसती नहीं है, ठीक है। वो इनकम क्या आती है कि जितने गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहे हैं ना, उसी से इनकम बनती है, ठीक है, उसी से इनकम बनती है। तो कंपेयरिंग दी थ्री सेक्टर्स में हम क्या पढ़ते हैं कि कौन कौन से तीनों सेक्टर हैं, कि तीनों सेक्टर्स को का कंट्रीब्यूशन क्या है, हिस्टोरिकल चेंज क्या रहा है, वो सारी चीजें क्या है, वो सारी चीजें आप इस टॉपिक में पढ़ते हो कंपेयरिंग दी थ्री सेक्टर्स में। फिर आता है primary, secondary and tertiary sector in India. तो जो तीनों सेक्टर को कंपेयर करने का आइडिया, जीडीपी से जुड़ा हुआ आइडिया जो आपने यहां इस टॉपिक में सीखा है, ठीक है, वो आप फिर इंडियन कंटेक्स्ट में अप्लाई करते हो कि इंडियन कंटेक्स्ट में आप देखोगे जो अलग अलग सेक्टर्स हैं, तो उन अलग अलग सेक्टर्स में ग्रो कौन कर रहा है, ठीक है, उन अलग अलग सेक्टर्स में टर्शरी सेक्टर जो है वो तेजी से ग्रो कर रहा है। टर्शरी सेक्टर तेजी से क्यों ग्रो कर रहा है, ठीक है, तो सर्विसेज वाला जो सेक्टर है वो तेजी से क्यों ग्रो कर रहा है, where are the most of the people employed, और अधिकतर लोग अगर काम कर रहे हैं तो वो कहां काम कर रहे हैं, ठीक है। जैसे हम देख रहे हैं कि सर्विस सेक्टर ग्रो कर रहा है, लेकिन क्या जॉब भी सर्विस सेक्टर सबसे ज्यादा दे रहा है? नहीं, लोग ज्यादा कहां काम कर रहे हैं, एग्रीकल्चर सेक्टर में। अब वो एग्रीकल्चर सेक्टर में काम कर रहे हैं, लेकिन एग्रीकल्चर सेक्टर का प्रोडक्शन तो उतना हो नहीं रहा है, मतलब क्या है कि वो फुल पोटेंशियल पे काम नहीं कर रहे हैं, दे आर अंडर एम्प्लॉयड। तो अंडर एम्प्लॉयड वाला जो एक पार्ट है वो यहां निकल के आएगा। लक्ष्मी की कहानी पढ़ेंगे हम एक, ठीक है। तो कनेक्ट कर पा रहे हो ना, जिन लोगों ने चैप्टर पढ़ा है तो उनको बहुत अच्छी तरह से आप कनेक्ट कर पा रहे हो, ठीक है। अंडर एम्प्लॉयमेंट है एग्रीकल्चर सेक्टर में, क्या सिर्फ एग्रीकल्चर सेक्टर में नहीं, अर्बन सेंटर्स में भी अंडर एम्प्लॉयमेंट होता है। तो कैजुअल लेबर्स जो होते हैं, डेली वेज अर्नर्स जो होते हैं, वो दे आर अंडर एम्प्लॉयड, ठीक है, they are also under employed, fine. फिर क्या हो रहा है, अब सवाल ये आ रही है कि जब लोग अंडर एम्प्लॉयड है, हमारे पास एम्प्लॉयमेंट की कमी है, ठीक है, प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी सेक्टर जो है तो अनइवन ग्रोथ है, तो सवाल ये आता है कि सारी समस्याओं का समाधान कहां है, कि आप जॉब्स क्रिएट कर दो। तो how to create more employment, मतलब मिट्टी से थोड़ी ना बनती कि बस कहीं से भी खोद के बना दोगे जॉब, ठीक है, आपको जॉब क्रिएट करना होगा, सेक्टर्स को एक्सपेंड करवाना होगा। तो सवाल यहां पे यह आता है कि how to create more employments, तो अलग अलग इसमें अल्टरनेटिव्स दिए गए हैं कि कैसे आप क्या है जो रूट कॉज है अनएम्प्लॉयमेंट का, क्या कि लोगों के पास में, जैसे एग्रीकल्चर सेक्टर का एग्जांपल लिया लक्ष्मी का, कि लोगों के पास में पानी नहीं तो इरिगेशन फैसिलिटी प्रोवाइड करवाओ, ठीक है। फिर क्या होगा, इरिगेशन फैसिलिटी प्रोवाइड करने से आपका क्या होगा, प्रोडक्शन ज्यादा होगा, ट्रांसपोर्टेशन वगैरह, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन के बाद में क्या है, छोटे फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज वगैरह, कोल्ड चेन स्टोरेज वगैरह लगाया जाए, क्रेडिट अवेलेबल करवाया जाए, ठीक है। मनरेगा के बारे में पढ़ते हैं हम इसमें, तो मनरेगा क्या है, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act एक स्कीम हो गई है, ठीक है, जिसके चलते क्या है, जिसके चलते गारंटीड एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड किया गया। तो How to create more employment में क्या है, आपने थ्योरी पे पढ़ा था कि मल्टीपल डायमेंशन से आप क्या कर सकते हो, मतलब मल्टीपल फ्रंट्स पे काम करके आप एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकते हो। लेकिन नियरेस्ट uh, जो टारगेट था या फिर कह सकते हैं नियरेस्ट जो स्टेप थी किस चीज को लेकर, एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करने को लेकर, तो 2005 में मनरेगा जो लॉन्च हुआ, ठीक है, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, तो उस स्कीम के चलते किस तरह से एम्प्लॉयमेंट जनरेट किया गया वो चीज बताई गई है, ठीक है। तो primary, secondary, tertiary sector in India, इसके अंदर सब टॉपिक्स हैं, तो इन सब टॉपिक्स में आपको बहुत सारे सवाल मिल जाएंगे, ठीक है। थ्योरी पार्ट पे भी और एमसीक्यूज भी मल्टीपल सेट ऑफ कॉम्बिनेशंस बन के निकल के आ सकते हैं, तो वो ध्यान रखना। फिर क्या है, division of sectors as organised and unorganised. अब क्या होता है ना कि आपने ये इकोनॉमी को जो क्लासिफाई कर दिया है, तो इकोनॉमी को यहां क्लासिफाई करना मतलब क्या है कि आपने इकोनॉमी को क्लासिफाई किया on the basis of on the basis of factor, on the basis of production, ठीक है, on the basis of production there are three sectors in economy, primary, secondary, tertiary, और वो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी आपने पढ़ लिया। अब क्या है कि इकोनॉमी का, जैसे ज्योग्राफी में आपने सीखा है क्या कि बेसिस बदलोगे ना तो क्लासिफिकेशन बदल जाएगा, ठीक है। Chapter वन में डेवलपमेंट में भी पढ़ के आए हो कि अगर आप ये देखोगे कि कौन बच्चा स्पोर्ट्स में अच्छा है तो आपके पास रिजल्ट अलग आएंगे, आप ये देखोगे कौन बच्चा पढ़ाई में अच्छा है तो आपके पास रिजल्ट अलग आएंगे। तो depending on the basis the outcomes are going to change. अब वही चीज यहां पे भी है क्या कि यहां आपने बेसिस क्या रखा है, on the basis of production, on the basis of production primary, secondary, tertiary sector है। अब अगर हम बात करते हैं बेसिस बदल दिया तो division of sector as organised and unorganised sector, मतलब क्या है on the basis of working conditions. Working conditions के हिसाब से देखोगे तो एक ऑर्गेनाइज सेक्टर होता है, एक अनऑर्गेनाइज सेक्टर होता है। ऑर्गेनाइज मतलब क्या है कि जो गवर्नमेंट के रूल्स रेगुलेशन में आ गया, अनऑर्गेनाइज क्या है जो गवर्नमेंट के रूल्स रेगुलेशन से बाहर हो गया। तो ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज सेक्टर जो है उसे बहुत अच्छी तरह से समझेंगे हम, ठीक है। And how to protect workers in organised and unorganised sector. एक सवाल ये आता है कि ऑर्गेनाइज सेक्टर में आप वर्कर्स को कैसे प्रोटेक्ट करोगे, अनऑर्गेनाइज सेक्टर में आप वर्कर्स को कैसे प्रोजेक्ट प्रोटेक्ट करोगे। तो how to protect workers in organised, मतलब खैर ऑर्गेनाइज सेक्टर में तो प्रोटेक्ट करने की जरूरत नहीं, ऑर्गेनाइज तो बस मन से बहते बहते बोल दिया, ठीक है। ऑर्गेनाइज सेक्टर में वर्कर्स को प्रोटेक्ट करने की जरूरत नहीं क्योंकि they are already under the supervision of government, तो गवर्नमेंट उन्हें प्रोटेक्शन दे रही है। लेकिन जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर होता है ना वहां दिक्कतें आती हैं। तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में आप वर्कर्स को प्रोटेक्ट कैसे करोगे, वो एक बड़ा सवाल होता है, ठीक है। तो how to protect workers in unorganised sector, ये चीज हम यहां डिस्कस करेंगे, ठीक है। Sectors in term of ownership, public and private sector. अब क्या है, बेसिस यहां बदल गया, हमने देखा यहां on the basis of working condition, working condition में ऑर्गेनाइज्ड अनऑर्गेनाइज्ड हुआ। अब वही अगर हम बात करें sectors in term of ownership, ठीक है, तो ओनरशिप मतलब क्या है कि उस सेक्टर को ओन कौन कर रहा है, उसका मालिक कौन है। तो मालिक कौन के हिसाब से क्या है, कुछ प्राइवेट सेक्टर होता है, कुछ पब्लिक सेक्टर होता है। प्राइवेट सेक्टर मतलब प्राइवेट इंडिविजुअल्स जिसके ओनर हैं, और एक सेक्टर होता है पब्लिक सेक्टर, ठीक है। पब्लिक सेक्टर मतलब जिसका जिसका ओनर कौन है, जनता है। जनता है मतलब कौन है, गवर्नमेंट है, क्योंकि गवर्नमेंट क्या है, जनता से है। देखो मैथमेटिकल होता है ना बहुत, मुझे ऐसा लगता है कभी कभी कि पता नहीं क्यों लोग थ्योरेटिकल सब्जेक्ट को ऐसा समझते हैं कि रटना पड़ता है। नहीं, यहाँ पे भी अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है तो आप बस मैथमेटिकल अप्रोच के साथ में ऐसा होता है तो ऐसा होता है, ऐसा होता है तो ऐसा होता है, धनाधन धनाधन क्या करते चले जाते हो, समझते चले जाते हो, ठीक है। तो वो अप्रोच अगर आप रख पा रहे हो तो बहुत बढ़िया काम चल रहा है, ठीक है। आया समझ में यहां तक? तो चैप्टर का मैदान एक बड़ा सा मोटा माटी मैंने आपको एक चैप्टर का मैदान समझा दिया है कि कौन कौन से टॉपिक्स हैं चैप्टर में। अब हम यहां से स्टार्ट करते हैं, अब हम यहां से स्टार्ट करते हैं। हम देखो, आपका जो भविष्य तय करने वाली ये पत्रिका है, ठीक है, जन्म पत्रिका नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि ओएमआर शीट पे ही आपको टर्म वन का एग्जाम देना है। तो हर बार हर सेशन में कहता हूं कि एक ओएमआर शीट जरूर लेकर बैठे अपने पास। तो ओएमआर शीट लेकर बैठो, उसमें क्या करते चलना, फिल करते चलना। आपको जैसे जैसे मतलब ओएमआर शीट में फिल करते चलना, जो क्वेश्चन हम यहाँ पे बोर्ड पे देंगे, ठीक है, आपके आपको पहले दिखेगा, मेरे तो पीछे हो जाता है, आपको तो इनफैक्ट पहले दिखता है। तो फटाक से क्वेश्चन पढ़ना है और अपना आंसर लगाना है, और फिर हम डिस्कस भी करेंगे उसे, तो आपको Revision भी हो जाएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बताते चलूंगा। तो अप्रोच वही है जो आपने अभी तक जितने भी चैप्टर्स पढ़े हैं उसी अप्रोच के साथ में आगे बढ़ते हैं। फाइन, आप योद्धा हो, कूद जाओ मैदान में, ठीक है। तो here we go. अब देखिए, सबसे पहला टॉपिक जो हमारा था ना, सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज। तो सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज की अगर हम बात करें तो ए इस टॉपिक में लो पहला सवाल देखो, इजी है। और इनफैक्ट क्या है पता है, ये जो चैप्टर, इस चैप्टर में क्वेश्चन बहुत इजी है। इजी इन द सेंस, देखो इजी और टफ वैसे कुछ होता नहीं है, अगर आपने पढ़ा है तो हर चीज इजी है, नहीं पढ़ा है तो हर चीज टफ है, ठीक। तो रिलेटिवली इजी है। और ये पहला सवाल सबसे आसान सवाल, what are the groups of classification of an economic of an economy called, ठीक है। तो आप इकोनॉमी में जब क्लासिफिकेशन करते हैं, अभी मैंने आपको बताया सब कुछ चैप्टर के मैदान के अंदर में, जब आप इकोनॉमी में क्लासिफिकेशन करते हैं तो वो जो ग्रुप्स रहते हैं, ग्रुप्स ऑफ क्लासिफिकेशन, उन्हें आप क्या कहेंगे? टाइप्स कहेंगे, कैटेगरीज कहेंगे, सेंटर्स कहेंगे, सेक्टर्स कहेंगे, ठीक है। मेरे से एक गलती हो गई, पता है, आपने अगर गेस कर लिया होगा तो जिन लोगों ने रेगुलर सेशंस को अटेंड किए हैं तो वो लोग गेस कर लेंगे क्या कि मैं राइट आंसर को आखिरी में पढ़ देता हूं, ऑप्शंस पढ़ता हूं जब, तो आज भी वही हो गया, ठीक है। तो sectors is the right answer for this question, sectors is the right answer for this question. और ये हर बार नहीं होता है, नहीं तो आप सोचोगे हाँ सर जो आखिरी बोलेंगे वही क्या होता है, सही आंसर होता है। देख लेना अगर ऐसा लगे तो। पहला क्वेश्चन समझ में आया, और ये उम्मीद करता हूं कि आप सभी ने खाता अच्छे अंकों से खोला है, मतलब सही क्वेश्चन, मतलब इजी क्वेश्चन था, तो आप सभी ने ये क्वेश्चन जो इसको सही ही सेलेक्ट किया है। अगला सवाल देखो, the primary sector is also called dash. अब क्या है, हम देख रहे हैं कि ब्रॉडली इकोनॉमिक एक्टिविटीज जो होती है उसके अंदर अलग अलग सेक्टर होते हैं। प्राइमरी सेक्टर होता है, सेकेंडरी सेक्टर होता है, टर्शियरी सेक्टर होता है। प्राइमरी सेक्टर जो होता है, तो प्राइमरी सेक्टर में क्या होता है, प्राइमरी सेक्टर में आप देखोगे एग्रीकल्चर से रिलेटेड एक्टिविटीज जो होती है, एग्रीकल्चर जो होता है वो प्राइमरी सेक्टर में आता है, ठीक है। तो the primary sector is also called, क्या कहलाता है primary sector? Service sector, agriculture and related sector, pre industry sector, unorganised sector, क्या कहलाता है? तो very simple question, agriculture and related sector, क्योंकि वो सारी एक्टिविटीज, ठीक है, वो प्राइमरी एक्टिविटीज कहलाएंगी, वो प्राइमरी सेक्टर में जाएंगी, जिन एक्टिविटीज में you are dealing with the nature and natural products, ठीक है, नेचर और नेचुरल प्रोडक्ट जो होता है आपका फाइनल प्रोडक्ट होता है, वो प्राइमरी एक्टिविटी कहलाता है। तो प्राइमरी एक्टिविटी को इसीलिए क्या एग्रीकल्चर एंड रिलेटेड सेक्टर भी कहा जाता है, ठीक है। अगला सवाल, Which one of the following occupation is not associated with primary sector? जी हाँ, अब आपको प्राइमरी सेक्टर समझ में आ गया तो ऐसे ही क्वेश्चन आने वाले हैं। कौन सा ऑप्शन जो है प्राइमरी सेक्टर से एसोसिएटेड नहीं है, ठीक है। ये नहीं जो है ना, ये ब्लफ वर्ड होता है, ये आपको क्या करता है, मूर्ख बना देता है। तो इसको अच्छे से पढ़ लेना, है नहीं है, करेक्ट है इनकरेक्ट है, ठीक है, ये चीज अच्छे से पता करना, मतलब इस चीज को बहुत अच्छे से पढ़ना पढ़ते समय। कभी कभी क्या होता है, जल्दीबाजी में जब समय कम रहता है, ठीक है, बाकी समय हमने दोस्तों को बताने में निकाल दिया है, तो उसके चलते क्या होता है, फिर हम गलतियां ऐसी सिली मिस्टेक्स करते हैं। क्या है, कौन सा नहीं आता है, बास्केट वीवर, ठीक है, पोर्टर, गार्डनर, प्रीस्ट। अब देखो यहां पे कॉमन पैटर्न जो आपको आइडेंटिफाई करना है वो क्या करना है कि एग्रीकल्चर से जुड़ा हुआ क्या नहीं है। तो प्रीस्ट जो है, पुजारी जो है, तो वो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं ना, वो तो टर्शरी सेक्टर में चले जाएंगे। तो priest, D is the right answer for this question, ठीक है, D is the right answer for this question. आया समझ में? अच्छा ये तो हो गया, D is the right answer for this question. अब आ जाओ यहाँ पे, ये लो एक मजेदार question, which one is a primary occupation? कौन सा एक प्राइमरी ऑक्यूपेशन है वो पता करो। प्राइमरी ऑक्यूपेशन आपको प्राइमरी सेक्टर समझ में आ गया ना, एग्रीकल्चर और रिलेटेड सेक्टर जो है, तो कौन सा प्राइमरी ऑक्यूपेशन है? Tailor, basket weaver, flower cultivator, milk vendor, ठीक है, मिल्क वेंडर भी है यहाँ पे। तो अब देखो मिल्क वेंडर क्या है, डेयरी वगैरह से जुड़ा हुआ, तो ये तो प्राइमरी में चलेगा। फ्लावर कल्टीवेटर, तो फ्लावर कल्टीवेटर कहाँ है, मतलब फ्लावर ऐसे फैक्ट्री में थोड़ी ना बन रहे, नकली वाले नहीं है, असली वाले हैं, तो क्या हो रहा है, प्राइमरी सेक्टर का पार्ट है। बास्केट वीवर, बास्केट वीवर क्या, जो बास्केट बना रहे हैं तो किससे बना रहे हैं, प्लास्टिक वाला नहीं है, बास्केट मतलब वीवर है ना, वो जो बुनते हैं, आपने देखा होगा, आ, क्या बोलते हैं, एक तरह से क्राफ्ट पर्सन होते हैं ये लोग, वो उन्हें बांस जो होता है ना हमारा, बैम्बू स्टिक्स वगैरह जो होती है, तो उससे क्या कर लेते हैं, वो बढ़िया सी टोकरी वोकरी बना लेते हैं। तो बास्केट वीवर वो भी क्या है, नेचर और नेचुरल प्रोडक्ट से डील कर रहे हैं, ठीक है। तो बी भी क्या आ जाएगा हमारा, बी अगर जैसे अगर हम समझेंगे तो वो भी प्राइमरी सेक्टर में आ जाएगा। बचा कौन, टेलर। तो टेलर जो है ना, तो टेलर क्या कर रहे हैं, वो पैंट शर्ट जो बना रहे हैं तो ऐसा थोड़ी ना कि प्रकृति से बना रहे हैं, ठीक है, तो वो सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, एक तरह से सर्विस प्रोवाइडर, टर्शरी सेक्टर में जाएंगे, ठीक। तो यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे जैसे आप लगाएंगे तो D, B C D is the right answer for this question, B C D is the right answer for this question. आ गया समझ में? अगला सवाल, identify, identify the natural product from the list of items given below. List of items given below. अब देखो लिस्ट ऑफ आइटम्स यहाँ पे दिया हुआ है, textile, wheat flour, cotton, tomato sauce, ठीक है। अब आपको क्या करना है, नेचुरल प्रोडक्ट क्या है इसमें, बहुत अच्छे से पढ़ना इस सवाल पे, ठीक है। इस सवाल पे हम शर्त लगा सकते हैं पांच पांच रुपए की, उतने की शर्त लगाओ जितना दे सकते हो और जितना मैं दे सकता हूं आपको, ज्यादा नहीं दूंगा, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है यहां पे अगर हम बात करें तो आपको कौन सा ऐसा ऑप्शन दिख रहा है जो कंफ्यूजिंग है, ठीक है। तो थोड़ा आपके लिए आसान कर दूं मैं आपको, व्हीट फ्लोर और कॉटन दोनों ही क्या लग रहे हैं, दोनों ही, इन दोनों में कंफ्यूज हो ना, मुस्कुराओ, सही बताना, इन दोनों में कंफ्यूज हो तो आपको देखो दिमाग लगाना है। Natural product from the list of item given below. Tomato sauce जो है नेचुरल है, बोलो यहां से टमाटर से बना है लाल लाल, तो लाल लाल तो बना है, लेकिन ऐसे तो नहीं कि खेती हो रही थी कि एक बॉटल लगाई आपने, एक पेड़ लगा उसमें से तोड़ लिए बहुत सारे, हटाओ इसको। टेक्सटाइल तो चले ही गया, कपड़े जो हैं तो वो मतलब नेचुरल प्रोडक्ट नहीं है। फिर क्या है, व्हीट फ्लोर और कॉटन है। तो देखो व्हीट फ्लोर गेहूं का आटा, तो गेहूं तो सर नेचुरल है, अरे तो गेहूं नेचुरल है, आटा थोड़ी ना नेचुरल है, आटा तो क्या चक्की में जाके बना ना, सिल्वर कॉइन। तो उस तरह से क्या है, उस तरह से वीट फ्लोर क्या है, वीट फ्लोर जो है ऐसा थोड़ा सा लगता है लेकिन है नहीं। राइट आंसर क्या होने वाला है, कॉटन होने वाला है। तो C cotton is the right answer for this question. आया समझ में? कितने लोगों ने वीट फ्लोर लगा दिया था? ठीक है, हम मुस्कुरा रहे हैं और मिटाने की कोशिश मत करना, ठीक है, पुलिस ने आपको चारों तरफ से घेर लिया है। क्यों? क्योंकि अब वो ओएमआर शीट है ना, ओएमआर शीट पे मिटता नहीं है, एक बार जो आपने फिल कर दिया कर दिया। और एग्जाम में ये मत सोचना कि सर हम तो बहुत स्मार्ट हैं, हम पहले पेंसिल से कर लेंगे और फिर बाद में क्या है पेन से फिल कर देंगे। इतना टाइम नहीं होता, चार घंटे का पेपर नहीं होगा, ठीक है। तो आपको वो चीज ध्यान रखना है कि आप एक बार करते चलो और अच्छे से समझदारी से पेशेंटली आंसर को फिल करते चलना है। ओएमआर शीट में जितनी गलती करना है ना, अभी ये जो प्रैक्टिस सेशन में आप कर रहे हो खूब गलती करो, ठीक है। आठ नहीं, मैं कह रहा हूं कि 800 ओएमआर शीट को आप क्या कर दो, खराब कर दो, लेकिन एग्जाम में एक मिलेगी और उस एक में एक गलती भी मत करके आना, ठीक है। तो cotton is the right answer for this question. चलो आगे बढ़ते हैं, तो C is the right answer for this question. अगला सवाल, workers in this sector do not produce goods. ये देखो, मतलब ऐसा कैसा सेक्टर है इकोनॉमिक सेक्टर की जहां पे वर्कर्स गुड्स ही प्रोड्यूस नहीं करे, बताओ, ठीक है। तो ये कौन सा सेक्टर होने वाला है हमारा? Tertiary, secondary, primary, none of the above. तो यहां पे आपको ध्यान रखना, देखो प्राइमरी में नेचर और नेचर से रिलेटेड गुड्स बनाए जाते हैं, सेकेंडरी के भी सवाल आएंगे जब उसकी थ्योरी भी बताऊंगा। और टर्शरी सेक्टर ऐसा सेक्टर है जहां सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है, ठीक है, सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है, गुड्स नहीं प्रोड्यूस किए जाते हैं। तो tertiary sector is the right answer for this question, A is the right answer for this question. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। अगला सवाल देखो क्या है, when we produce a good by exploiting natural resources it is called. मतलब आप नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करते हुए कोई गुड्स बना रहे हैं तो वो बहुत आसान हो गया, तो रिपीटेटिव में आ गया, रिपीटेटिव। लेकिन अब मैं ऐसे रिपीटेटिव सवाल क्यों लगा रहा हूं, देखो वो बताता हूं उसके पीछे कारण क्या है कि एक ही टॉपिक से सत्रह तरह से क्वेश्चन बन सकते हैं। मतलब आपके पास क्या होता है, डिश बनाने के लिए इंग्रीडियंट्स वही होते हैं, ठीक है, उसी से आप क्या कुछ भी बना सकते हो, खाना तो खाना है। तो वैसे ही क्या है कि टीचर्स के लिए भी क्या होता है, टॉपिक तो टॉपिक होता है, कहीं से कैसा भी सवाल ऊट पटांग सा, ठीक है, मॉडिफाई करके बन जाता है और बच्चे बेचारे हमारे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो उस चीज को ध्यान में रखते हुए क्या है कि एक ही टॉपिक से कितने क्वेश्चन बन सकते हैं। जब आप टॉपिक पढ़ रहे हो ना तो आप थोड़ा सा दिमाग लगाया करो कि हाँ इस तरह का क्वेश्चन भी फ्रेम हो सकता है, ठीक है। तो primary sector is the right answer. When we produce goods by exploiting natural resources it is called it is called primary sector. आप बोलोगे सर इसमें सेकेंडरी क्यों नहीं आएगा, ठीक है, तो इसमें सेकेंडरी क्यों नहीं आएगा क्योंकि ऑप्शन में नहीं है पहली चीज। और प्राइमरी और सेकेंडरी में लोग अधिकतर कंफ्यूज होते हैं। चलो ये कंफ्यूजन हटा देता हूं मैं कि प्राइमरी सेक्टर में आप क्या कर रहे हैं, नेचुरल प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करके क्या कर रहे हैं, नेचुरल प्रोडक्ट्स को नेचर से रिलेटेड एक्टिविटीज को परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। और सेकेंडरी सेक्टर में क्या होता है, सेकेंडरी सेक्टर में जैसे अगर हम देखें ना तो उसमें क्या हो रहा है कि नेचुरल प्रोडक्ट को मॉडिफाई करके कोई गुड्स बनाए जा रहे हैं, ठीक है। जैसे क्या हो गया कि कॉटन ग्रो करना, एग्रीकल्चर जो हो गया वो प्राइमरी सेक्टर का पार्ट हो गया, लेकिन उस कॉटन से शर्ट बनाना वो सेकेंडरी सेक्टर का पार्ट हो जाएगा। इंडस्ट्री में आप क्या कर रहे हैं, मैन्युफैक्चर कर रहे हैं कुछ नया by using the primary products.
ध्यान रखना इस चीज को कि प्राइमरी और सेकेंडरी में एट टाइम्स क्या होता है पता है, अभी तो आपको क्या, आपको तो क्या एनसीईआरटी के अंदर सीमित रहना है, मतलब जो बुक में लिखा है, हाँ सर बुक में लिखा है सही कर दो, ठीक है। लेकिन क्या होता है एट टाइम्स जैसे कॉम्पिटिटिव लेवल पे जब आप जाएंगे ना तो कंफ्यूजिंग भी होता है कि क्या प्राइमरी है क्या सेकेंडरी है, सर दोनों सेम लग रहा है, ठीक है, दोनों सेम लग रहा है। तो वहां पे मैं एक चीज आपको सिंपल सा थंब रूल बताता हूं कि जहां पे नेचर का जो मतलब नेचर से जो प्रोडक्ट निकल रहा है उसका इस्तेमाल हो रहा है जिन इंडस्ट्रीज में, वो प्राइमरी में ही आ जाएगा, मतलब इंडस्ट्रीज में नहीं, मतलब नेचर से प्रोडक्ट निकला और उसका इस्तेमाल हो रहा है तो वो क्या हो जाएगा, प्राइमरी में ही आएगा। लेकिन उस प्रोडक्ट को मॉडिफाई करते हुए, मैन्युफैक्चर करते हुए जब आप इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस के थ्रू जाते हैं तो वो सेकेंडरी में आ जाता है, ठीक है, वो सेकेंडरी में आ जाता है, ठीक। तो when we produce goods by exploiting natural resources it is called primary sector. अब यहां पे खैर कंफ्यूजन कम है क्योंकि सेकेंडरी सेक्टर नहीं दिया, अगर सेकेंडरी सेक्टर का ऑप्शन डाल देते तो आधे से ज्यादा बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। अभी कंफ्यूजन तो नहीं रहेगा ना। चलो अगला सवाल, विच एक्टिविटीज, ठीक है, which activities come under the agriculture and related sectors, ठीक है, which activities come under the agriculture and related sector. आप जरा इसको देख लो, प्यार से देख लो इस सवाल को। ये सवाल जो है आपके लिए क्या है, एक मजेदार सवाल होने वाला है। अच्छे से देखो इस सवाल को, क्या है देखो यहां पर, डेयरी एक, दूसरा माइनिंग है, तीसरा ऑप्शन क्या है, using cotton fibre in garment industry, transporting agricultural products in the market, ये चौथा ऑप्शन हो गया। अब आपको सेलेक्ट क्या करना है, आपको सेलेक्ट ये करना है कि which activities come under the agriculture and related sectors, agriculture sector के अंदर क्या आ रहा है। तो देखो cotton fibre in garment industry, अब क्या होता है कॉटन देख के हम ऐसे बह जाते हैं कि हाँ कॉटन है मतलब एग्रीकल्चर सेक्टर है सर, ठीक है। लेकिन क्या कहा जा रहा है, गारमेंट इंडस्ट्री, इंडस्ट्री मतलब सेकेंडरी सेक्टर हो गया ये, ठीक है। डी की अगर हम बात करें तो transporting agricultural products in the market, transporting agricultural products in the market, तो अब ये ट्रांसपोर्टिंग एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स है तो क्या हुआ, लेकिन एक्टिविटी क्या हो रही है, ट्रांसपोर्ट करवाना, सर्विस सेक्टर में चलेगी, ठीक है। तो उस तरह से ए और बी को अगर देखिए, अच्छा बी में भी क्या होता है बच्चे कंफ्यूज होते हैं, सर माइनिंग भी तो इंडस्ट्री एक, माइनिंग इंडस्ट्री है, लेकिन वो इंडस्ट्री कहां पे है, प्राइम एग्रीकल्चर और रिलेटेड सेक्टर से डील कर रही है ना। क्या मैंने थंब रूल बताया था कि प्रोडक्ट देखो क्या है, प्रोडक्ट का मॉडिफिकेशन नहीं हो रहा, आप नेचर से एक्सट्रैक्ट कर रहे हो बस, ठीक है, नेचर से एक्सट्रैक्ट कर रहे हो। तो माइनिंग किसमें जाता है, देखो अब इस पे आप लड़ सकते हो मेरे साथ में, नहीं सर माइनिंग तो सेकेंडरी में डालो, लेकिन क्या होता है, मैंने आपको ये भी बताया कि प्राइमरी और सेकेंडरी में उतना वाटर टाइट कंपार्टमेंट नहीं है आपकी बुक, लेकिन क्या बता रही है आपको कि माइनिंग में जो है प्राइमरी माइनिंग जो है प्राइमरी सेक्टर में जाता है। डेयरी दिखती बात है, डेयरी में भी आप ऐसे बोल दो कि इंडस्ट्री होती है, डेयरी इंडस्ट्री, तो कैसे कि लार्ज स्केल पे कमर्शियल कमर्शियल पर्पज से डेयरी फार्मिंग की जाती है, बड़ी बड़ी गायें होती है, ठीक है, मतलब गाय का साइज उतनी है जैसे बहुत बड़ी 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 गाय होती है, इन द सेंस कि बहुत ज्यादा क्या कह सकते हैं कि उनकी जो प्रोडक्टिविटी रहती है बहुत ज्यादा रहती है, सब कुछ मैकेनाइज्ड होता है, लेकिन वो आएगा तो प्राइमरी सेक्टर में ना, क्यों? क्योंकि बायोलॉजिकल प्रोसेसेस की मदद से आप क्या कर रहे हैं, नेचुरल प्रोडक्ट को नेचुरल प्रोडक्ट को क्या कर रहे हैं, एक तरह से प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है। तो डेयरी और माइनिंग जो है ए एंड बी, तो option options A and B, ठीक है, A and B are the right answer for this statement, for this question. आया समझ में? सी और डी जिसने भावनाओं में बह के कॉटन और एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को देख के एबीसीडी चारों कर दिया था, आप गलत हो। जी हां, मानो इस चीज को, आप गलत हो, क्योंकि आपको सही अप्रोच के साथ में काम करना होगा, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना। अब आगे बढ़े तो क्वेश्चन नंबर 8 के बाद में क्या है हमारे पास में, क्वेश्चन नंबर 9 जो है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 9 क्या कह रहा है, using, uh, using sugar cane as raw material we make sugar और गुड़, ठीक है, under what, uh, sector does this activity come. अब यहां पे भी फिर कंफ्यूज होने वाले हो, मुझे पता है कहां कहां कंफ्यूज होंगे। अब इसमें से आधे से ज्यादा लोग लपक जाएंगे किस चीज पे कि शुगर केन है सर, गुड़ है, जैगरी है, ये सारा सब कुछ किसमें आएगा, प्राइमरी सेक्टर में लगा दो, ठीक है। तो प्राइमरी सेक्टर में अगर आपने लगाया है तो आपने बिल्कुल गलत जवाब लगाया है। क्यों? क्योंकि सही क्या है, इसका सही आएगा। अब सेकेंडरी दिख भी नहीं रहा है तो हम तो सर प्राइमरी में लगा देते हैं। प्राइमरी सेक्टर के बाद में जो सेक्टर है वो है सेकेंडरी सेक्टर, जिसे इंडस्ट्रियल सेक्टर भी कहा जाता है। सही आंसर इसका इंडस्ट्रियल सेक्टर होने वाला है, ठीक है। क्यों होने वाला वो समझ लो। अब देखो, पहली बात तो बुक में लिखा है, बात ही खत्म हो गई, नहीं ऐसे नहीं बात खत्म करेंगे, समझाएंगे। क्या हो रहा है कि using sugar cane as raw material, ठीक है, वी मेक शुगर और गुड़, ठीक है, शुगर बनाया जा रहा है फिर गुड़ बनाया जा रहा है। तो अब क्या हो रहा है, आप यहां पे नेचुरल प्रोडक्ट को ले रहे हो, प्रोसेस कर रहे हो और एक प्रोडक्ट दे रहे हो, ठीक है। तो मैन्युफैक्चरिंग हो रही है किसी ना किसी चीज की। और मैंने आपको जब क्लासिफिकेशन बताया था तो प्राइमरी सेक्टर मतलब एग्रीकल्चर और रिलेटेड सेक्टर आ जाएगा, जहां पे आप नेचुरल प्रोडक्ट्स को ले रहे हो बस, ठीक है, नेचुरल प्रोडक्ट्स का एक्सट्रैक्शन हो रहा है, एक्सकेवेशन हो रहा है, वो प्राइमरी सेक्टर हो गया। सेकेंडरी सेक्टर में क्या होता है कि आप वो जो नेचुरल प्रोडक्ट्स है उन्हें इस्तेमाल करके, उन्हें मॉडिफाई करके, उन्हें मैन्युफैक्चर करके एक दूसरा सेकेंडरी प्रोडक्ट बना दे रहे हो। और वही यहां पे हुआ, आपने शुगर केन से क्या बना दिया, शुगर बना दिए, गुड़ बना दिया है। तो वो किस कैटेगरी में आएगा, इंडस्ट्रियल सेक्टर में, या फिर उसे सेकेंडरी सेक्टर कहेंगे। और अभी क्या होता है कि हम कभी-कभी तुक्काबाजी करते हैं, ठीक है, एक मुक्काबाजी होती है, दूसरी तुक्काबाजी होती है। तुक्काबाजी में क्या है कि हम ये देखते हैं कि चलो प्राइमरी है, सेकेंडरी कहीं दिख नहीं रहा है, टर्शरी होगा नहीं तो प्राइमरी पे टिक लगा देते हैं। सेकेंडरी सेक्टर को ही इंडस्ट्रियल सेक्टर भी कहा जाता है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर भी कहा जाता है। तो ये जो अलग-अलग विलोम शब्द है इन्हें भी ध्यान रखना। Industrial sector is the right answer for this question, ठीक। Moving on to the next question, अगला देखो, फिर प्यार तसल्ली से देखो जरा, तीन स्टेटमेंट है, अच्छे से पढ़ो और फिर आइडेंटिफाई करना, ठीक है। आइडेंटिफाई द सेक्टर, सेक्टर को आइडेंटिफाई करना है आपको। Sector is categorized, sector is categorized based on ownership of activities, ठीक है, ओनरशिप ऑफ एक्टिविटीज पर बेस्ड है ये क्वेश्चन। uh, बड़ा टॉपिक जो है, हम जो ब्रॉड टॉपिक पढ़ते चल रहे हैं एक टॉपिक से, तो बेसिकली यहां नहीं आना चाहिए था, लेकिन फिर भी इंटेंशनली लगाया ताकि आप थोड़ा सा कंफ्यूज तो हो, तभी तो मजा आएगा, ठीक है। तो अब जरा अच्छे से पढ़ना, हाँ। Sector is categorized, sector is categorized based on ownership of activities, ठीक है। ओनरशिप ऑफ एक्टिविटीज जो है तो बहुत सिंपल रखें तो based on the on the basis of ownership sectors can be classified into A and B, ठीक है। अब क्या हो रहा है, तो private individuals and companies owns most of the asset, तो ओनरशिप के हिसाब से प्राइवेट इंडिविजुअल जो है वो ओन करते हैं।
Main driving force of this sector is profit, और प्रॉफिट पैसा कमाना मेन ड्राइविंग फोर्स होता है। तो इकोनॉमी में on the basis of ownership दो सेक्टर्स होते हैं, एक होता है पब्लिक और प्राइवेट। अब आपको यह आइडेंटिफाई करना है कि ये प्राइवेट है या पब्लिक है। तो देखो प्राइवेट इंडिविजुअल्स और कंपनीज ओन कर रहे हैं, और जो ड्राइविंग फोर्स है इस सेक्टर का वो क्या है, प्रॉफिट है। तो सही आंसर क्या होने वाला है, सही आंसर जो होने वाला है आपका वो होगा प्राइवेट सेक्टर, ठीक है। Private sector is the right answer for this question. ये on the basis of production नहीं देख रहे हैं, on the basis of ownership देख रहे हैं। तो ये सेक्टर क्या होने वाला है, प्राइवेट सेक्टर। वैसे इजी था, पता नहीं कितने लोग कंफ्यूज हुए हैं, जितने लोग कंफ्यूज हुए हैं तो सुधारो उस चीज को, ठीक है। तो 10 क्वेश्चन हो गए हमारे। ग्यारहवां क्वेश्चन देखो अब क्या है, क्वेश्चन नंबर 11 की अगर हम बात करें, असर्शन रीजन है, मेरे फेवरेट और आपके भी फेवरेट होना चाहिए, ठीक है, आपके भी फेवरेट होना चाहिए। डिफिकल्ट नहीं होते assertion reason, believe me difficult नहीं होते, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो, service sector also includes some essential services that may not directly help that uh, that may not directly help in the production of goods, ठीक है। Uh, ये तो क्या हो गया, असर्शन हो गया, देख लो सही है या गलत है। रीजन क्या है, in recent time certain new services based on information technology such as internet cafe, ATM booths, call centre, software companies etcetera have become important. अब दोनों स्टेटमेंट्स पढ़ने के बाद आपको सिर्फ इतना देखना है कि दोनों स्टेटमेंट सही है या गलत है। तो क्या हो रहा है, service sector also include some essential services that may not directly help in the production of goods. तो अभी हमने देखा कि एक सेक्टर ऐसा भी है जो गुड्स प्रोड्यूस नहीं करता लेकिन है इकोनॉमी का सेक्टर। तो अब क्या हो रहा है, गुड्स प्रोड्यूस नहीं कर रहा मतलब टीचिंग है मान लो फॉर एग्जांपल। तो हम क्या है, हम आपको ऐसा थोड़ी दे रहे हैं कि ये लो एक किलो नॉलेज ले लो, ये दो किलो हैंड राइटिंग ले लो, तीन किलो फैक्ट्स ले लो। गुड्स नहीं, कुछ भी बेच रहे हैं, खरीद रहे हैं, कुछ प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं, ठीक है, मतलब प्रोडक्शन कुछ नहीं हो रहा, लेकिन एक सेक्टर है इकोनॉमी का, ठीक है। प्रोडक्शन ऐसे कहने के लिए कुछ नहीं हो रहा, लेकिन हम देश की सबसे इंपॉर्टेंट चीज प्रोड्यूस कर रहे हैं, हम देश का भविष्य प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है। तो वो सारी चीजें हटा के अगर क्वेश्चन पे आए हम, तो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सर्विस सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है कि not necessarily that always some और the other goods are produce. तो बात तो सही है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है। अगली चीज क्या है, अब देखो रीजन क्या दे रहे हैं, reason in recent time certain new services based on information technology such as internet, cafe, ATM booths, call center, software companies etcetera have become important. तो ये बात भी सही है। तो both A and R are, ठीक है, तो both A and R are true, दोनों स्टेटमेंट सही तो है। अब ये देखना है क्या उसका रीजन है, तो जी हाँ रीजन है, मतलब गुड्स प्रोड्यूस नहीं हो रहे हैं, प्रोडक्शन ऑफ गुड्स नहीं हो रहा है। तो आप अगर जैसे देखेंगे ना तो कैफे हो गया, एटीएम बूथ हो गया, कॉल सेंटर्स हो गया, तो यहाँ सर्विसेज ही प्रोवाइड किया जा रहा है। तो रिसेंट टाइम में ये कुछ नई services based on information technology produce हुई है जो इस असर्शन को सपोर्ट कर रही है कि हाँ जरूरी नहीं कि सिर्फ और सिर्फ गुड्स का ही प्रोडक्शन हो, वहां पे सर्विसेज भी प्रोवाइड की जा सकती है। और रिसेंट टाइम में कुछ सर्विसेज इवॉल्व भी हुई है, तो because in recent time certain new services, because लगा के देखोगे बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, both A and R are true and R is the correct explanation of A, तो code A is the right answer, ठीक है, कोड ए जो है हमारा वो राइट आंसर होने वाला है यहाँ पे, ठीक है। अगला सवाल देखो, अब ये मजेदार है, इसमें से आप आइडेंटिफाई करो, चलो choose the incorrect pair, incorrect incorrect incorrect, तीन बार बोल रहा हूं, इनकरेक्ट अच्छे से देख लेना, करेक्ट इनकरेक्ट में कंफ्यूज होते हैं, इनकरेक्ट पेयर आपको चूज करना है।
मेल मैन हो गया टर्शियरी सेक्टर में डाल दिया इन्होंने, सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है, डाकिया डाक लाया तो घर घर जाके पत्रिका मतलब जो पत्र होते हैं वो देता है, ठीक। फिशरमैन जो होता है प्राइमरी सेक्टर में आएगा, जी हाँ, नेचर और नेच, नेचुरल प्रोडक्ट्स में डील कर रहा है ना वो, तो फिशरमैन क्या हो गया, प्राइमरी सेक्टर में चले गया। कारपेंटर जो हो गया प्राइमरी सेक्टर में चले गया, हाँ कारपेंटर भी क्या कर रहा है, लकड़ी का काम कर रहा है, ठीक है। बैंकर जो है तो टर्शियरी सेक्टर में चले गया, तो सर गलत क्या है फिर, रुको जरा, ठीक है, यहां समझो, तो बैंकर तो टर्शियरी सेक्टर में चले गया, सही बात है, फिशरमैन प्राइमरी में चले गया, मेलमैन टर्शियरी में चले गया, सही है। कारपेंटर जो है ना, तो कारपेंटर क्या कर रहा है, लकड़ी का इस्तेमाल करके क्या कर रहा है, लकड़ी का इस्तेमाल करके एक तरह से वो आपको फर्नीचर बना के दे रहा है। ये बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज में भी हो रहा है। तो नेचुरल प्रोडक्ट्स को यूज करके मॉडिफाई करके वो आपको क्या दे रहे हैं, एक तीसरा प्रोडक्ट बना के दे रहे हैं। तो ये सेकेंडरी सेक्टर में जाएगा, कारपेंटरी जो है वो सेकेंडरी सेक्टर में जाएगी, ध्यान रखना। तो C is the right answer for this question, तो C is the right answer, मतलब आपको इनकरेक्ट पता करना है ना, तो सी वाला जो पेयर है वो इनकरेक्ट है, तो उस, उस कंटेक्स्ट में C is the right answer for this question, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखो क्या है। तो which of the following types of activities are covered in the secondary sector? Secondary sector में किस तरह की एक्टिविटीज जो होती है उन्हें कवर किया जाता है। अब हम प्राइमरी के बारे में बहुत कुछ पढ़ चुके हैं, अब सेकेंडरी की बात करते हैं। तो सेकेंडरी में क्या आएगा, ए, कौन सी एक्टिविटीज आएगी, it generates services rather and goods, तो ये तो टर्शियरी का हो गया, ठीक है। Natural products are change through manufacturing, चलो कंसीडर करते हैं। कभी भी ऐसा लगे कि कुछ ऑप्शन सही है और फटाक से टिक लगा के आगे बढ़ जाए, ये मत करना, ठीक है, सारे ऑप्शंस पढ़ना। फिर क्या है, goods are produced by exploiting natural resources, तो ये क्या एक्सप्लॉइटिंग नेचुरल रिसोर्सेज, ये तो प्राइमरी का पार्ट हो गया। It includes agricultural, forestry, dairy, तो ये भी प्राइमरी का पार्ट हो गया। तो हाँ, अब हमने तसल्ली कर ली, तो बी जो है, जहां पे नेचुरल प्रोडक्ट्स को आप चेंज कर रहे हैं थ्रू मैन्युफैक्चरिंग, इसीलिए सेकेंडरी सेक्टर को मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, इंडस्ट्रियल सेक्टर भी कहा जाता है। तो B is the right answer for this question, ठीक है, B is the right answer. Fourteen, question number fourteen को देखें तो the secondary sector is also called, secondary sector को क्या कहा जाता है, अभी बता दिया मैंने आपको, organised sector, service sector, industrial sector, public sector. Very simple question. तो C is the right answer for this question. Secondary sector को क्या कहा जाता है, इंडस्ट्रियल सेक्टर भी कहा जाता है, सेकेंडरी सेक्टर को इंडस्ट्रियल सेक्टर भी कहा जाता है। अगला सवाल देखो, तो अगला सवाल क्या है हमारा, what is the secondary sector. अच्छा फिर घूम के आ गया, नहीं नहीं, what is the second, the secondary sector is also called industrial sector हो गया। अब what is the secondary sector अगर देखें तो ये सवाल मेरे हिसाब से फिर घूम के आया, लेकिन देखो अब घूम के आया तो ऑप्शंस तो अलग है ना, लेकिन ऑप्शंस अलग है। मैंने क्या कहा आपसे कि ऑप्शन एक ही टॉपिक से मल्टीपल सेट ऑफ क्वेश्चन बन सकते हैं, तो एक और आपके लिए प्रस्तुत है, बताओ जरा। तो what is the secondary sector, production of good by exploiting the natural resources, activities in which natural products are changed into, uh, into other forms through ways of manufacturing, activities by themselves do not produce the goods but they are in aid और support of the production processes. तो इसका क्या होगा, चलो एक सवाल पे एक सवाल दे देते हैं, ऐसी एक्टिविटीज को क्या कहोगे आप, ठीक है। और मिनरल एक्सकेवेशन, मिनरल एक्सकेवेशन किसमें चलाएगा, प्राइमरी में। तो the right answer for this question is B. और आपके लिए एक जो कमेंट सेक्शन वाला होमवर्क देता हूं मैं आपको, वो क्या हो जाएगा, इस स्टेटमेंट में आगे अगर मैं डैश लगा देता हूं, ठीक है, तो क्या लिखोगे बताओ, activities by themselves do not produce a good but they are an aid और support for the production process. तो इसमें आप क्या लिखोगे, ठीक है। तो ये हो गई हमारी कहानी। अगले सवाल पे अब हम बढ़ते हैं। अगला सवाल देखो क्या है, तो not every good और service that is produced and sold needs to be counted, it makes sense only to include the dash to get the total production. अब हम कहां कूद पड़े हैं देखो, तो हम सेक्टर्स को कंपेयर करने की बात करते हैं, सेक्टर्स को कंपेयर करने की बात करते हैं, तो वहां पे क्या होता है, वहां पे आप जैसे देखोगे तो जीडीपी वाला जो है पार्ट, उसमें हम एक क्वेश्चन वहां से उठा रहे हैं, ठीक है। क्या कह रहे हैं, not every good और service that is produced and sold needs to be counted, it makes sense only to include the dash to get the total production. मतलब कंट्री में जितना भी प्रोडक्शन हो रहा है, इसकी थ्योरी हम आगे पढ़ेंगे और, ठीक है। आप अभी अभी के लिए मुझे ये बताओ कि यहां पे सही आंसर क्या आना चाहिए। यहां पे जो सही आंसर आएगा वो आएगा value of final goods and services. I guess options पढ़ो पहले, value of goods and services in production, value of final goods and services, adding up the actual number of goods, goods and services in the three sectors. अब देखो क्या होता है ना, एक मिनट मार्कर रख देता हूं, मेरे दोनों हाथ फ्री रहते हैं जब अच्छा लगता है मुझे। अब क्या कह रहे हैं हम आपको कि हम अलग अलग सेक्टर्स को देखते हैं, अलग अलग सेक्टर्स ही मिलके इकोनॉमी बनाते हैं। तो जब हम इकोनॉमी को देखते हैं कि इकोनॉमी कितनी बड़ी है कितनी छोटी है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि जितने भी गुड्स प्रोड्यूस हुए हैं हर सेक्टर में सबको क्या कर देते हैं, एड ऑन कर देते हैं, ठीक है। सबको एड ऑन कर देते हैं, सबको जब जोड़ देते हैं, गुड्स को जोड़ते हैं नहीं, गुड्स की वैल्यू को जोड़ते हैं। गुड्स को अगर जोड़ते हैं तो ऑप्शन सी होता है, adding up the actual number of goods. क्यों नहीं जोड़ते हैं गुड्स को? क्योंकि गुड्स में तो क्या है कि एक कार प्रोड्यूस होना और एक हजार वीट के आ, कह सकते हैं ग्रेन्स प्रोड्यूस होना, तो क्या हो रहा है कि दोनों में देखोगे नंबर्स में तो एक हजार वीट के ग्रेन्स प्रोड्यूस होना बहुत ज्यादा लगता है, लेकिन वैल्यू की जब बात करोगे तो कार की वैल्यू ज्यादा है ना, कार की वैल्यू ज्यादा है, तो एक हजार वीट के ग्रेन्स तो क्या इतना आप अपनी दोनों कह सकते हैं इस तरह से दोनों हाथों में भर सकते हो उसे, ठीक। तो उस कंटेक्स्ट में क्या है, उस कंटेक्स्ट में आप क्या करते हैं, वैल्यू को ऐड करते हैं, और वैल्यू भी किसकी ऐड करते हैं, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की। तो जीडीपी, जीडीपी को कैलकुलेट करते समय क्या प्रिकॉशन लिया जाना चाहिए, वो सारी चीजें जो है आप इस चैप्टर में पढ़ते हैं और उससे क्वेश्चन बन सकते हैं इस तरह के, ठीक है। तो 16, क्वेश्चन नंबर 16 जो है, not every good और service that is produced and sold needs to be counted, it makes sense only to include the final goods to get the total production, ठीक है। The value of final goods and services to get the total production, आपको वैल्यू पे फोकस करना होता है। अब आइडेंटिफाई द सेक्टर, चलो सेक्टर आइडेंटिफाई करो। The sector is categorized based on the type of activities, activities which are included in this, मतलब on the basis of activities, on the basis of activities की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो एक्टिविटीज या प्रोडक्शन की बात कर रहे हैं, तो activities which are included in this sector are services offered professionals, ठीक है। सर्विसेज ऑफर्ड प्रोफेशनल मतलब क्या है कि यहां पे सर्विस पे फोकस किया जा रहा है, मतलब देखो सर्विस पे फोकस किया जा रहा है, क्या दिमाग में आपकी इमेज बनी सर्विस सुनते से ही, ठीक है, फिर क्या है, नो गुड इज प्रोड्यूस, कोई भी सामान जो है आप प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं, आप सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। तो सर्विस सेक्टर, सर्विस सेक्टर यानी क्या हो गया, टर्शरी सेक्टर, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि सर्विस सेक्टर जो होता है टर्शरी सेक्टर का पार्ट होता है। ठीक है, अब सर्विसेज की भी अगर हम बात करें तो और सवाल लो ये लो। ठीक है, तो द सम, अच्छा ये तो अभी उसका जीडीपी का आ गया एक और सवाल क्या है बताइए, the sum of production in the three sectors gives what is called the dash of the country. अभी बताया कि क्या कर रहे हैं आप, कंट्री के अंदर जितना भी प्रोडक्शन हुआ है तीनों सेक्टर में, तीनों को जोड़ दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट मिल जाएगा। ठीक है, जीडीपी, ये ध्यान रखना, जीडीपी, जीडीपी मिल जाएगा। जीडीपी को अभी तसल्ली से और आगे डिस्कस करेंगे हम। तो बी, ठीक है, option B GDP is the right answer for this question. ठीक है, आगे बढ़े, अगला सवाल। ठीक है, अगला सवाल ये लो, the value of only final goods and services is included while calculating GDP. The final goods and services already includes the value of intermediate goods. अब ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, क्या हो रहा है कि the value of the value of only final goods and services is included while calculating GDP. ये तो हमने सीख लिया अभी, क्या कि जब हम जीडीपी को कैलकुलेट करने की बात करते हैं तो जीडीपी को कैलकुलेट करते समय हम सिर्फ value of final goods and services ही लेते हैं। अब थ्योरी सुन लो जरा, मैं आपको कनेक्ट करवा देता हूं सारी चीजें। ठीक है, हमने क्या देखा, तीन सेक्टर होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी, तीनों सेक्टर्स को समझ लिया। अब क्या होता है, जब इन सेक्टर्स को कंपेयर करने की बात आती है ना, तो कंपेयरिंग मतलब जब हम कंपैरिजन करने जाते हैं तो उस कंपैरिजन के टाइम पीरियड में पता है एक चीज का ध्यान रखना पड़ता है हमें कि वही मैंने बताया कि अगर आप क्या करोगे, सिर्फ नंबर्स देखोगे तो ऐसे तो वीट ग्रेन्स कितने ज्यादा प्रोड्यूस होते हैं, लेकिन क्या एक वीट ग्रेन एक कार के बराबर होता है? नहीं। तो वहां पे क्या है, वो जो डिस्पैरिटी है उसको खत्म करने के लिए आप नंबर ऑफ आइटम्स प्रोड्यूस कितने हुए कितने नहीं हुए उसको ना कंसिडर करते हुए आप ये देखते हैं कि वो जो प्रोडक्ट है उसकी वैल्यू कितनी है, मॉनेटरी टर्म्स में पैसा कितना है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, सारे गुड्स जो प्रोड्यूस हुए उनकी वैल्यू को ऐड कर देते हैं। अब वैल्यू को ऐड कर रहे हैं तो गुड्स भी कौन से रहेंगे, गुड्स और सर्विसेज फाइनल रहेंगे। अब फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज क्या होता है, ये चैप्टर देखा है आपने, मैंने आपको एक बहुत अच्छी कहानी से समझाया है, अक्षय कुमार वाली, बाबा रामदेव वाली, ठीक है, और चंदू सेठ थे हमारे, तो उनकी कहानी से समझाया और मैं उम्मीद करता हूं कि आपने चैप्टर देखा है, नहीं देखा तो जरूर देखना, एकदम कंसेप्ट क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा वो चैप्टर देखने के बाद में। तो यहां अगर हम बात करें, या अगर हम बात करें किस चीज की कि फाइनल गुड्स क्यों, क्योंकि जैसे फाइनल गुड्स में फॉर एग्जांपल क्या है, ये टी शर्ट है, ठीक है, अब ये फाइनल गुड्स में क्या है, ये टी शर्ट है मान लो कॉटन से बनी है, तो हम क्या कर रहे हैं, इस टी शर्ट के सीधे पैसे दे रहे हैं ना। ऐसा थोड़ी ना है कि आप दुकानदार को बोलोगे कि देखो अच्छा तुमने ट्रेड करके लाए हो तो कितना हिस्सा बन रहा है तुम्हारा इस टी शर्ट में, मान लो तुम्हारे पचास रुपए का तुम्हारा कमीशन है तो पचास तुम रखो, बाकी जिसने कॉटन ग्रो किया था बाकी का पैसा उसको दे के आऊंगा। ऐसा नहीं करते हो ना आप। आप क्या करते हो, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज के लिए पे करते हो, और जो आप पे करते हो ना तो वो डिवाइड होता चले जाता है। डिवाइड कैसे, क्या वो जो ट्रेडर जहां से भी टी शर्ट लाया होगा उसने मैन्युफैक्चरर को दिया होगा, मैन्युफैक्चरर ने पैसे किसको दिए होंगे, मैन्युफैक्चरर ने जब कॉटन खरीदा होगा तो उस फार्मर तक पैसे पहुंच गए। तो वो जो इस टी शर्ट को बनाने में इंटरमीडिएट गुड्स लगे, इंटरमीडिएट गुड्स क्या लगे, जैसे टी शर्ट को बनाते समय अब यहाँ पे प्रिंटिंग हुई होगी, तो जो प्रिंटिंग करने वाला था, ठीक है, तो प्रिंटिंग करने वाले ने जितना पैसा लगाया होगा ना, वो इस टी शर्ट की फाइनल कॉस्ट में इंक्लूडेड है, ठीक है। जो जिस कॉटन से टी शर्ट बनी होगी ना, तो वो क्या होगा, वो कॉटन का जो वैल्यू होगा वो ऑलरेडी इंक्लूडेड है, ठीक है। तो फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज को ही हम क्या करते हैं, जीडीपी में कैलकुलेट करते हैं, हम इंटरमीडिएट गुड्स को नहीं करते हैं। मतलब इंटरमीडिएट गुड्स मतलब क्या है कि जो उस फाइनल गुड्स को बनाने में इस्तेमाल किया जाता है, तो उन, उन इंटरमीडिएट गुड्स को हम कैलकुलेट नहीं करते। क्यों? क्योंकि the final goods and services already include the value of intermediate goods. तो अब यहां पे असर्शन भी सही है, रीजन भी सही है, तो both A and R are true and R is the correct explanation of A. So in this case code A जो है आपका, ठीक है, both A and R are true and R is the correct explanation of A, ये रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखो अगला सवाल क्या है, the value of final goods and services produced in each sector during a particular year provides the dash. अब फिर वही देखो क्वेश्चन का थीम, आप सर हर क्वेश्चन में हम वही पढ़ रहे हैं, फाइनल गुड्स, सर्विसेज, वैल्यू, ये सारी चीजें, लेकिन हर क्वेश्चन एक क्या कर रहा है, नए रूप में आ रहा है, नए ऑप्शंस लेके आ रहा है, और आप क्या कर रहे हैं यहाँ पे कंफ्यूज अगर हो रहे हैं तो आपको ये चीज समझना होगा कि एक टॉपिक से मल्टीपल क्वेश्चन बन, बने, बन सकते हैं। और आज का सेशन ही मेरा मतलब जैसे बोलते हैं ना, हर सेशन में एक थीम पकड़ सकते हो आप। जो मैंने सबसे पहले सेशन लिया था उसमें ट्रिक्स बताई थी बहुत सारी कि एमसीक्यू सॉल्व करते समय किन चीजों का ध्यान रखना है, ठीक है। आज मैं आपको क्या बता रहा हूँ, आज मैं आपको बता रहा हूँ कि एक थीम, मतलब आज की थीम यही है कि एक टॉपिक से कितने सेट ऑफ क्वेश्चन बन सकते हैं, उस चीज को आप क्या कर लो, प्रैक्टिस कर लो बहुत अच्छी तरह से। अब फिर आया क्वेश्चन क्या, the value of final goods and services produced in each sector during a particular year provides the dash. क्या प्रोवाइड करता है वो आपको, average production of the sector of that year, average production थोड़ी देता है, net production of the sector of that year, इसको भी काट दो, total production of the sector of that year, ठीक है। फिर क्या है, gross production of the, gross production of the sector of that year. तो अब क्या है, जीडीपी में हम जो जीडीपी देखते हैं ना, तो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन, ठीक है। तो यहां पे value of final goods and services produced in each sector during a particular year provides the gross production. क्यों? क्योंकि आप उसमें से टैक्स माइनस कर देते हो, तो gross production of the sector of that year, ठीक है। जीडीपी जो मिलता है हमें, तो जीडीपी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन होता है, वो चीज ध्यान रखना है। तो अब क्या होता है, कंट्री के अंदर है तो इसके लिए इसको डोमेस्टिक बोल देते हैं, कंट्री के बाहर होता है ना तो उसमें नेशनल नाम जल जाता है। खैर ये सारी चीजें क्या है, ये आप इलेवंथ Economics में पढ़ेंगे, और आप अभी आपको ध्यान रखना है कि gross production of the sector for that year is the right answer for this question. आगे बढ़े, अगला देखो क्या है, Which one of the following economic activities is not in the tertiary sector? कौन सी एक्टिविटीज टर्शरी सेक्टर में नहीं आती है? अच्छे से देखो इस टॉपिक का क्वेश्चन ये, ठीक है। तो which one of the following economic activities is not in the tertiary sector? Banking, bee keeping, teaching और working in a call centre. तो working in a call centre आप क्या कर रहे हैं? हाँ हेलो, हम आपकी क्या सेवा कर सकते हैं, सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, आप कुछ बना के नहीं दे रहे हो उनको, ठीक है। टीचिंग, टीचिंग में भी क्या है, मतलब हम आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। बैंकिंग जो है, तो बैंकिंग में भी क्या है, वो आपके नोट गिन के आपको दे देते हैं पैसे कि कितने हैं, सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, तो सर्विस सेक्टर यानी टर्शरी सेक्टर हो गया। अब बी कीपिंग, बी कीपिंग मतलब क्या आता है कि मधुमक्खी पालन जो होता है, ठीक है, मधुमक्खियों को पाल रहे हैं आप, क्यों पाल रहे हैं, मतलब शेर बेटा पालेंगे इसको, ऐसा कुछ नहीं है, मधुमक्खी पाल रहे हैं आप, उससे क्या निकाल रहे हैं, शहद निकाल रहे हैं, तो शहद क्या है, हनी जो है तो एक नेचुरल प्रोडक्ट है, वो प्राइमरी एक्टिविटी में चले जाएगा बी कीपिंग, ठीक है। तो आपको नॉट ही पता करना था, not in the tertiary sector, तो B is the right answer for this question, ठीक है, B is the right answer for this question. Assertion देखो क्या है, GDP gross domestic product shows how big the economy is, ठीक है। जीडीपी क्या दर्शाता है, जीडीपी ये दर्शाता है कि कितनी बड़ी इकोनॉमी है, ठीक है। Gross domestic product shows how big the economy is, ठीक है, सही बात है। असर्शन तो सही है ना कि आपकी, आपकी कंट्री में जितना प्रोडक्शन होगा इसका मतलब क्या है कि आपकी इकोनॉमी उतनी बड़ी है। हम क्या कहते हैं, अमेरिका की जीडीपी बहुत बड़ी है, क्यों? क्योंकि अमेरिका में उतना ज्यादा प्रोडक्शन हो रहा है, ट्रिलियंस में प्रोडक्शन हो रहा है। चाइना की जीडीपी बड़ी है, क्यों? क्योंकि वहां पर ट्रिलियंस में प्रोडक्शन हो रहा है। तो जीडीपी यही दर्शाता है कि आपकी इकोनॉमी कितनी बड़ी है, सही बोल रहा है, ठीक है। ट्रिक वही है, पहले दोनों निंजा टेक्निक क्या है हमारी, दोनों स्टेटमेंट को देख लो सही है गलत है। GDP of a country is the value of all intermediate goods and services produced within the country during a particular। शब्द को बहुत अच्छे से देखना, हाँ क्या कह रहे हैं, ऑल इंटरमीडिएट गुड्स, ठीक है, and services produced within a country during a particular year. तो जी हाँ, विद इन अ कंट्री, उस कंट्री के अंदर कितने गुड्स प्रोड्यूस हो रहे हैं एक साल के अंदर, लेकिन गुड्स कौन से, final goods and services. Statement क्या कह रहा है, GDP of a country is the value of all intermediate goods. Intermediate goods क्या होते हैं, इंटरमीडिएट गुड्स थोड़ी ना इंक्लूड करते हैं हम, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू इंक्लूड करते हैं। तो ये जो स्टेटमेंट है ना, ये क्या है, गलत है। तो असर्शन तो सही है, रीजन गलत है, स्टेटमेंट ही फॉल्स है। तो A is true and R is false. तो किधर है, A is true and R is false, ठीक है। तो C is the right answer for this question. आया समझ में? अब देखो अगला सवाल क्या है। तो in India the mammoth task of measuring GDP is undertaken by a central government ministry, Indian states, union territories, all the, uh, all of the above. तो ये चीज ध्यान रखो। अब क्या है कि इन इंडिया मुझे क्या लग रहा है पता है कि क्वेश्चंस हमारे जो है कंपेयरिंग दी, uh, सेक्टर्स वाला जो टॉपिक है उसके क्वेश्चंस इधर उठ के आ गए हैं, ठीक है, कोई नहीं, आप समझते चल रहे हो ना, लेकिन मैं आपको थीम बताते चल रहा हूं। तो in India the mammoth task मतलब बहुत बड़ा जो भारी सा टास्क होता है कि हर एक सेक्टर में जा जाके किस सेक्टर में कितना प्रोडक्शन हुआ, सारी चीजों को आ, की सारी चीजों का वैल्यू जो है, ठीक है, वो ऐड करना, कैलकुलेट करना, बड़ा सिरदर्द वाला काम है ना। ये पूरा काम करता कौन है? तो in India the mammoth task of measuring GDP is undertaken by A B C D, चार ऑप्शंस हैं, ठीक है। और अब चार ऑप्शंस में से जैसे इंडियन स्टेट हो गया, यूनियन टेरिटरी हो गया, ऑल ऑफ the above हो गया, अ सेंट्रल गवर्नमेंट मिनिस्ट्री। तो central government ministry is the right answer for this question. तो A is the right answer for this question. Moving on to the next question, अगला सवाल, ठीक है, प्यारा सा देखो क्या है। In developed countries the dash sector has become the most important in terms of total production. अब ये हिस्टोरिकल चेंज वाला जो टॉपिक है आपका, historical change in the historical change in the sectors, जो historical shift in the sectors वाला जो टॉपिक है, उसको समझना, उससे कनेक्ट करना कि क्या हो रहा है कि हम डेवलप्ड कंट्रीज की अगर बात करें, जैसे वेस्टर्न कंट्रीज हो गई जिन्हें हम डेवलप्ड कहते हैं कि जहां पे standard of living per capita income जो है, ये सारी चीजें बहुत अच्छी है, ठीक है। तो in developed countries the dash Sector has become the most important in terms of total production. ठीक है, टोटल प्रोडक्शन की जब बात आती है तो कौन सा सेक्टर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, प्राइमरी, सेकेंडरी और आ, मतलब प्राइमरी हो गया, इंडस्ट्रियल हो गया यानी सेकेंडरी, और सर्विस सेक्टर यानी टर्शियरी और पब्लिक सेक्टर। तो प्रोडक्शन की अगर बात करें तो जीडीपी में कंट्रीब्यूशन डेवलप्ड कंट्रीज में सबसे ज्यादा किसका रहता है, सर्विस सेक्टर का रहता है, क्योंकि वहां लोग सर्विसेज पे ज्यादा डिपेंडेंट होते हैं। और अभी आप आगे पढ़ोगे कि what are the reasons behind the rise in service sector, service sector क्यों ग्रो करता है पता है, तो सर्विस सेक्टर के ग्रो करने के पीछे के कारण ही है कि प्राइमरी सेकेंडरी ग्रो करेगा ना अगर, तो सर्विस सेक्टर अपने आप ग्रो करेगा। ठीक है, आया समझ में ये? तो service sector is the right answer, service is the right answer for this question, question number twenty fourth. आया समझ में यहां तक? तो primary, secondary, tertiary sectors in India. तो हमने दो टॉपिक्स जो थे हमारे ब्रॉडली, कौन कौन से दो टॉपिक्स, तो एक तो वो वाला, कौन सा वाला, मतलब आ, कि क्या जो सेक्टर्स हैं, सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज, तो डिफरेंट सेक्टर्स जो है on the basis of production, on the basis of कहें अगर कि एक्टिविटीज देखा जाए तो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी था वो हो गया। और कंपेयर करने की बात की जाए, जीडीपी की बात की जाए, हिस्टोरिकल शिफ्ट की बात की जाए, तो उन सारी चीजों को हमने पढ़ लिया है। ठीक, आपको जो चीजें ध्यान रखना है कि जब आप जीडीपी कैलकुलेट करते हैं तो फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज को लेते हैं, इंटरमीडिएट गुड्स को नहीं लेते हैं। कंट्री के अंदर की जो टेरिटरी है ना, वहां से ही आप क्या लेते हैं, गुड्स को लेते हैं। तो ये कुछ बेसिक्स थे जो आपको ध्यान रखना है। फाइन, तीन सेक्टर होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी वो। अब हम इंडियन कंटेक्स्ट में चीजों को समझेंगे। तो इंडियन कंटेक्स्ट में मतलब क्या है, primary, secondary, tertiary sector in India, इस चीज को। और अब यहां से जो आपका चैप्टर जाने वाला है ना, वो इंडियन कंटेक्स्ट में जाएगा स्पेसिफिकली। ठीक है, ये रहा आपका सवाल। लेकिन इससे पहले एक चीज और सुन लो अभी इंपॉर्टेंट। क्या होता है कि हमें बाउंड्रीज पता होना चाहिए किधर जा रहा है चैप्टर, कहां तक सीमित है। तो ये चैप्टर में आपने अभी तक क्या पढ़ा है, अभी तक जो हमने एमसीक्यूज डिस्कस किया तो हमने हमने इन जनरल इकोनॉमिक एक्टिविटीज को समझा है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी। और कंपेयरिंग दी सेक्टर्स की अगर हम बात करें तो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी सेक्टर पे आ, के अंदर ये प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी एक्टिविटीज आती है। और अगर उन्हें कंपेयर किया जाए तो कंट्रीज को कंपेयर कैसे करोगे आप, जीडीपी के टर्म में, ठीक है, किसकी कितनी बड़ी जीडीपी है। अब जीडीपी क्या है, तो वो जितना प्रोड्यूस हुआ है वो उसका सम हो गया, ठीक है, the value of final goods and services produced within a country in all the three sectors, ठीक है, वो आपको उससे जीडीपी मिल जाएगी। अब हम अगर इंडियन कंटेक्स्ट की बात करें तो इंडियन कंटेक्स्ट में प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी सेक्टर की क्या परफॉर्मेंस रही है वो आप यहां पे पढ़ने वाले हो, ठीक है। तो ये देखो, ये पहला सवाल, Which sector has emerged as the largest producing sector in India? Select one from the following alternatives. ध्यान से पढ़ो, लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग सेक्टर मतलब producing sector in the sense कि जीडीपी में क्या प्रोड्यूस उसका कंट्रीब्यूशन रहा है वो पूछा जा रहा है। लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग सेक्टर, ठीक है, largest producing sector in terms of value, value सबसे ज्यादा कहां से प्रोड्यूस हो रही है, तो सेकेंडरी सेक्टर से, टर्सरी सेक्टर से, प्राइमरी सेक्टर से, साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले सेक्टर से। अब साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाला सेक्टर कौन सा बन गया सर नया, तो ये तो क्या है, ऑप्शन को एलिमिनेट ही कर दो। चलो, तो आप यहां पे जैसे देखेंगे ना तो टर्शरी सेक्टर जो है ना हमारा जीडीपी में सबसे ज्यादा टर्शरी सेक्टर कंट्रीब्यूट करता है। डेवलप्ड हो गए सर, हम अभी डेवलप्ड नहीं हुए, लेकिन आप देखेंगे तो इंडियन कंटेक्स्ट में क्या होता है कि इंडियन जीडीपी जो है उसमें टर्शरी सेक्टर सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है। अब यहीं पे आप देखोगे ना तो इस, इस टॉपिक के अंदर जो एक मतलब ये जो बड़ा टॉपिक है हमारा, इस बड़ा टॉपिक के अंदर क्या एक सब टॉपिक जो है आपका reasons behind the rise in tertiary sector, कि टर्शरी सेक्टर अगर ग्रो कराए तो क्यों ग्रो कराए। और यही थ्योरी पार्ट पे एक फेवरेट क्वेश्चन बन जाता है टीचर्स का, क्या कि what are the reasons why tertiary sector is growing at unprecedented pace, ठीक है, मतलब बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है tertiary sector, what are the factors behind the growth of tertiary sector. इस तरह से क्या है, टर्शरी सेक्टर पे मल्टीपल क्वेश्चन बनते हैं, तो वही सारी चीजों को ध्यान में रखना। Which of the following is not the reason, चलो not the reason behind the growth of tertiary sector, ठीक है, कौन सा रीजन नहीं है, मतलब नहीं है पता कर लोगे तो ये तो पता चली जाएगा कि क्या रीजन है। पहला पॉइंट क्या दिया है, it provides basic services the demand for which have increased. जी हाँ, ये स्टेटमेंट तो सही है। क्यों? क्योंकि टर्शरी सेक्टर के जब आप देखते हो तो टर्शरी सेक्टर के ग्रोथ, टर्शरी सेक्टर क्या है, सर्विसेज है, ठीक है, सर्विस सेक्टर भी कहा जाता है ना। और सर्विस सेक्टर ग्रो क्यों करा है, क्योंकि सर्विसेज के अंदर कुछ बेसिक सर्विसेज भी आती है, जैसे हॉस्पिटल्स की बात कर लो, एजुकेशन की बात कर लो, ठीक है, लॉ एंड ऑर्डर की बात कर लो। और ये सर्विस प्रोवाइड करना तो गवर्नमेंट की मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है, मतलब मॉरल भी और लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है कि आप गवर्नमेंट हो, आपको वोट दिया लोगों ने, आपसे लोग एक्सपेक्ट करेंगे कि आप ये बेसिक सर्विसेज प्रोवाइड करो। तो आप बेसिक सर्विसेज प्रोवाइड करना जब गवर्नमेंट की जिम्मेदारी हो जाती है तो इसके चलते सर्विस सेक्टर तो ग्रो करेगा ही करेगा, ठीक है, सर्विस सेक्टर तो ग्रो करेगा ही करेगा। The greater the development of primary and the secondary sector, more the demand for service sector, ठीक है, तो ये बात भी सही है। आपने चैप्टर का एक्सप्लेनेशन देखा है तो मैंने बताया था कि वो क्या है, वो अजय देवगन वाली जीआईएफ से अच्छे से समझ में आता है क्या कि प्राइमरी सेक्टर और सेकेंडरी सेक्टर अगर आगे बढ़ेगा तो दिखती बात है, स्वाभाविक है क्या कि हमारा जो सर्विस सेक्टर है वो भी आगे बढ़ेगा ही बढ़ेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि जैसे आप देखोगे ना तो सारे सेक्टर्स क्या है, इंटरडिपेंडेंट है। इंटरडिपेंडेंट किस सेंस में है कि अगर हम बात करते हैं प्राइमरी सेक्टर की, प्राइमरी सेक्टर में मान लो क्या है, वीट प्रोड्यूस हुआ, वो वीट जाना है कहां पे, इंडस्ट्रीज में, सेकेंडरी सेक्टर में, तो वीट के पैर नहीं निकल के आ जाएंगे कि दौड़ के चले जाएगा, ठीक है, उसे आपको ले जाना पड़ेगा। ले जाने के लिए कौन, ट्रांसपोर्टेशन। ट्रांसपोर्टेशन जब प्राइमरी सेक्टर में ज्यादा प्रोड्यूस होगा तो ज्यादा ट्रांसपोर्टेशन की जरूरत पड़ेगी। तो इसके चलते क्या है कि इंटरडिपेंडेंट है सारे सेक्टर्स, और उसी के चलते क्या है कि प्राइमरी सेक्टर और सेकेंडरी सेक्टर ग्रो करेगा तो सर्विस सेक्टर ऑटोमेटिकली ग्रो करना है, ठीक है। Most of the working people are employed in the service sector. अब working people are employed in the service sector, अब क्या हो रहा है कि वर्किंग पीपल एम्प्लॉयड है, सिर्फ इससे ग्रो नहीं करेगा। और एक और चीज क्या बता दें कि अधिकतर लोग जो काम कर रहे हैं तो सबसे ज्यादा काम करने वाले लोग हमारे यहाँ प्राइमरी सेक्टर में काम कर रहे हैं, जी हाँ, ठीक है। तो अब majority of the population is engaged in the primary sector in India, ठीक, लेकिन उसके बावजूद भी क्या है, टर्सरी सेक्टर ग्रो कर रहा है, क्योंकि टर्सरी सेक्टर में आप अगर कह सकते हो कि कुछ हाईली वैल्यूड सर्विसेज आ जाती हैं। हाईली वैल्यूड सर्विस जैसे हाईली वैल्यूड सर्विसेज में क्या आ गया, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर हो गया, IT sector हो गया, ठीक है। तो ये पॉइंट जो हमें क्या लग रहा है, थोड़ा सा डाउटफुल लग रहा है, इस पर टिक लगा दें, अभी नहीं, पहले लास्ट वाला ऑप्शन भी पढ़ो। तो income level increased thus there is demand for more services, ये बात भी सही है कि सर्विस सेक्टर के ग्रो करने के पीछे का कारण ही ये है क्या कि जैसे जैसे इनकम लेवल लोगों का बढ़ता है तो वैसे वैसे सर्विसेज जो है वो बढ़ना तय है, ठीक है। तो जैसे क्या है कि आप देखते हैं कि आ, समय के साथ में क्या होता है, इकोनॉमीज जो है ग्रो करती है, तो ऐसे ऐसे भी आप देखेंगे स्टार्टअप्स आएंगे, ऐसे ऐसे बिजनेस आएंगे जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं, और सर्विस प्रोवाइड करने वाले स्टार्टअप, सर्विस प्रोवाइड करने वाले बिजनेस जो है वो क्या करेंगे, वो अल्टीमेटली क्या करेंगे, लोगों की इनकम जब बढ़ेगी तो लोग ज्यादा से ज्यादा सर्विस को अफोर्ड करेंगे। एक सीधा सा एग्जांपल मैं आपको देता हूं कि पहले लोग खाना खुद बनाते थे, लेकिन जब उनकी इनकम बढ़ जाती तो क्या करने लगते हैं, मेड्स वगैरह को हायर करने लगते हैं, ठीक है। तो ये भी क्या है, ये कारण है सर्विस सेक्टर के ग्रो करने के पीछे का। तो ए बी सी तीन ऑप्शंस में से आप क्या चूज करेंगे, सी जो है वो क्या है, नॉट द रीजन, ये रीजन नहीं है। इनफैक्ट क्या है कि वर्किंग पॉपुलेशन जो है तो not necessarily it is not guaranteed, या फिर हम कहेंगे कि ये फैक्ट नहीं है कि ये स्टेटमेंट ही गलत है, मतलब कि वर्किंग पीपल जो है सर्विस सेक्टर में काम कर रहे हैं, ठीक है, ज्यादातर लोग प्राइमरी सेक्टर में काम कर रहे हैं कंट्री में, ठीक। चलो ट्वेंटी सेवंथ क्वेश्चन नंबर 27 देखो क्या है, greater the development of primary and secondary sector dash would be the demand for such services, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट जो अभी देखा आपने, क्या देखा कि जैसे जैसे प्राइमरी सेकेंडरी सेक्टर में ग्रोथ होगी, ठीक है, more the demand for services. तो अब यहां पे मोर दिख रहा है क्या, कहीं सिंपल है, ठीक है। तो more is the demand for the service sector, more is the demand for such services, कि प्राइमरी सेकेंडरी सेक्टर बढ़ा तो सर्विसेज भी उससे जुड़ी हुई बढ़ेगी ही बढ़ेगी, ठीक है। कैसे बढ़ेगी, तो वो वीट वाला एग्जांपल हमारा क्लासिकल एग्जांपल है कि वीट के पैर नहीं निकल के आ जाएंगे, उसको ले जाना पड़ेगा, तो वीट ज्यादा प्रोड्यूस होगा, प्राइमरी सेक्टर ग्रो होगा, ठीक है, या फिर इंडस्ट्रीज ज्यादा रॉ मटेरियल अगर डिमांड करेगी तो वो रॉ मटेरियल को भी ले जाने के लिए तो सर्विस सेक्टर सर्विसेज की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, ठीक है। फिर क्या है अगला सवाल देखो, तो why is the service sector growing unequally. अब ये एक पॉइंट है। अब मैं आपको एक चीज बताता हूं क्या कि जो सब टॉपिक है आपका ना कि reasons behind the rise in tertiary sector, तो टर्शियरी सेक्टर ग्रो करा है, नो डाउट ग्रो करा है, हम उस चीज उस फैक्ट को इग्नोर नहीं कर सकते हैं। लेकिन हुआ क्या है, हुआ अगर आप जैसे देखोगे ना तो सर्विस सेक्टर में भी हर सेक्टर ग्रो नहीं करा है। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर हो गया, ठीक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाला जो सेगमेंट है, सर्विसेज है, वो तो बहुत तेजी से ग्रो करी है, ऐसा ग्रो करी कि दिख ही नहीं रही कितना ऊपर चले गई है। लेकिन कुछ सर्विसेज जैसे मान लो क्या है कि कुछ सर्विसेज की अगर हम बात करें कोई हाथ ठेला धक्का के ले जाता था, ठीक है, तो वो इंसान जो ऐसा नहीं कि वो भी करोड़पति बन गया, बोल रहा है कि नहीं मैं तो सर्विस सेक्टर में आता हूं, मेरा तो भैया रेट बहुत ज्यादा रहेगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो सर्विस सेक्टर भी क्या है, अनइक्वली ग्रो करा है। कुछ सर्विसेज जिन्हें आप अलाइड सर्विसेज की कैटेगरी में डाल दोगे वो तो ग्रो करी है, लेकिन हर सर्विस ग्रो नहीं करी है, ठीक है। तो अनइक्वली आपको क्या देखने को मिलता है, सर्विस सेक्टर ग्रो हुआ है, और उसके पीछे के रीजन क्या हो सकते हैं, तो there are not many type of jobs in the service sector, ठीक है। All jobs offer similar growth but people are unable to utilise it, ठीक है। All type of jobs are not high high paying jobs, service sector is not growing at all, तो ये तो गलत हो गया, ऐसा तो है नहीं सर्विस सेक्टर ग्रो कर रहा है जब तो पढ़ रहे हैं हम, ठीक है। फिर क्या है, all jobs offer similar growth but people are unable to utilise it, नहीं, हर जॉब जो होती सिमिलर ग्रोथ नहीं आ, मतलब प्रोवाइड करती है। अब एक प्लम्बर है या फिर एक जो कह सकते हैं कि रिक्शा पुलर जो है, तो ऐसा थोड़ी ना है कि उसके पास भी अपॉर्चुनिटी है कि वो करोड़ों का पैकेज ले ले, ठीक है। तो कहीं जॉब्स में बहुत ज़्यादा पैसा है, कुछ जॉब्स में पैसा नहीं है, ठीक है। There are not many type of jobs in the service sector. Service sector में जॉब तो बहुत सारी है, लेकिन अनइक्वल ग्रो करने के पीछे का कारण ये है कि all types of jobs are not high paying jobs, कुछ जॉब्स में पैसा नहीं है, ठीक है। इसी कारण से क्या है कि वहां पे आपको इनइक्वालिटी देखने को मिलेगी, इसी कारण से हम कह सकते हैं कि service sector is growing unequally.
आ गया ना समझ में? तो C is the right answer for this question, C is the right answer for this question. Moving on to the next question, अगला सवाल देखो क्या है। What kind of workers are employed in the tertiary sector? Tertiary sector में किस तरह के वर्कर्स जो हैं एम्प्लॉयड होते हैं? Both skilled and semi skilled, unskilled, only skilled, only semi skilled. ठीक है, तो टर्शियरी सेक्टर में सभी प्रकार के वर्कर्स देखने को मिलेंगे आपको। मैंने क्या बताया कि हर सर्विसेज इक्वली पेएबल नहीं होती है, तो कुछ सर्विसेज जो रहती है उनके लिए उतना पैसा नहीं दिया जाता, तो अनस्किल्ड वर्कर जो हो गए, अब मान लो क्या है कि कंधों पे अपने क्या वजन उठाना है और ले जाना है, तो वो भी सर्विस सेक्टर का ही पार्ट होगा, लेकिन उसके लिए ऐसा नहीं कि आपको डिग्री लेके आना पड़ेगी कि हाँ भैया कंधे पे वजन उठाने की डिग्री है हमारे पास। ठीक है, तो वहां पे स्किल्ड भी होते हैं। मान लो क्या है कि आप कोई कंप्यूटर सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो है तो उसकी सर्विसेज, अगर मान लो कोई हैकर है उसकी सर्विसेज को अफोर्ड करना चाहोगे तो पैसा मांगेगा, मोटा पैसा मांगेगा वो। ठीक है, लेकिन कुछ सर्विसेज ऐसी भी होती है जिसमें स्किल्ड की जरूरत नहीं होती है, या फिर कह सकते हैं सेमी स्किल्ड से भी काम चल जाएगा। ठीक है, तो A is the right answer for this question. समझ में आया ना क्वेश्चन? चलो अगला सवाल, असर्शन रीजन आया एक और। तो service sector has the largest share in GDP among all three sectors but considerable less number of employees. ठीक है, service sector is under developed. तो असर्शन भी दिया है, रीजन भी दिया है। अब आप क्या देखना है आपको, पहले सबसे पहले ये देखना है कि क्या दोनों स्टेटमेंट सही है। तो पहले स्टेटमेंट को अच्छे से पढ़ो, असर्शन रीजन को क्या है अच्छे से पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्यों पढ़ना जरूरी है मैं बता रहा हूं, क्योंकि क्या होता है कि कभी-कभी इंटेंशनली क्या किया जाता है, स्टेटमेंट को नॉट करेक्ट इनकरेक्ट बदल दिया जाता है ताकि क्या आप पकड़ पाओ अच्छी तरह से। ठीक है, तो गलती जो है उस गलती को समझना बहुत ज्यादा अच्छा, बहुत ज्यादा जरूरी है। तो देखो क्या है, service sector has the largest share in GDP, सही है क्या इतनी बात? हाँ, largest share in GDP among all the three sectors but considerable less number of employees. जी हाँ, तो सर्विस सेक्टर का जीडीपी में कंट्रीब्यूशन तो बहुत ज्यादा है, लेकिन उसमें जो लोग काम कर रहे हैं ना तो कंसिडरेबली लेस है। ठीक है, मतलब प्रोडक्शन ज्यादा लेकिन लोग काम कम कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि सर्विस सेक्टर अंडर डेवलप्ड है? नहीं, सर्विस सेक्टर ओवर डेवलप्ड है कह सकते हो आप। ठीक है, ओवर डेवलप्ड नहीं लिखेंगे हम यहाँ पे। ठीक है, सर्विस सेक्टर में दिक्कत क्या है कि service sector is not able to generate more and more jobs. ठीक है, जितना है उतने में क्या है, जीडीपी में तो कंट्रीब्यूशन बहुत ज्यादा है, ठीक है, लेकिन क्या लोग कम काम कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि उसमें और जॉब्स क्रिएट होना चाहिए। तो यहां पे क्या है, service sector is not under developed, तो ये स्टेटमेंट गलत है। तो A is true and R is false. अगर दोनों सही होते तो फिर हम इन पे देखते। अब क्या है, एक गलत हो गया तो ये ऑप्शन तो हम लिस्ट से ही हटा दो। अब हमें यहां देखना है कि A is true but R is false, तो C is the right answer for this question, C is the right answer for this question. अगला सवाल, ठीक है, अगला सवाल देखो एक और मजेदार है। Which among the following workers are not very productive in tertiary sector? मैंने क्या बताया कि टर्शियरी सेक्टर जो ग्रो कर रहा है तो अनइक्वली ग्रो कर रहा है। तो अब आपको यह देखना है कि कौन सा टर्शियरी सेक्टर में से मतलब कौन सा ये जो वर्कर्स की कैटेगरी दी गई है, ठीक है, is not very productive, productive नहीं है वो। देखो तो एडुकेटेड एंड ट्रेंड प्रोफेशनल्स, ठीक है, एडुकेटेड और ट्रेंड प्रोफेशनल जो होते हैं तो अच्छा खासा पैसा कमा लेते हैं, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, तो ये तो प्रोडक्टिव है, प्रोडक्टिव है। Repair worker and daily wage earner, ठीक है, people in defence services, soldiers वगैरह जो है वो सबसे ज्यादा प्रोडक्टिव हो गए। फिर क्या हो गया, people working in health centres and hospitals, health centres और हॉस्पिटल्स में काम करने वाले लोग भी प्रोडक्टिव है, ठीक है। वो लोग भी क्या करते हैं, मतलब अगर आप प्रोडक्टिविटी को in terms of pay scale देखोगे तो भी बेहतर है, ठीक है, और अगर आप प्रोडक्टिविटी को इन टर्म्स ऑफ कह सकते हैं कि what differences और what contributions they are giving to the society, तो उसमें भी प्रोडक्टिव है। लेकिन अगर हम बात करें रिपेयर वर्कर्स और डेली वेज वर्कर अर्नर्स, तो देखो जरूरत इनकी भी होती है, ऐसा नहीं कि इनकी सर्विसेज की जरूरत नहीं है, लेकिन क्या है उतने प्रोडक्टिव नहीं है। क्यों? क्योंकि in terms of pay scale अगर देखा जाए तो दिन भर काम करेंगे लेकिन फिर भी क्या उतना पैसा नहीं कमा पाते कि दो, दो टाइम की रोजी रोटी अपनी चला सके, ठीक है। तो repair worker and daily wage workers are not very productive in tertiary sector. Tertiary sector में जो अनइक्वल ग्रोथ की हम बात करते हैं तो वो यहां पे दर्शाया जा रहा है, ठीक है। अगला देखो, आया ना समझ में इतना। अगला सवाल क्या है, over the past decade और so certain new services such as dash have become important and essential. तो हम क्या पढ़ रहे हैं, ब्रॉड टॉपिक हमारा primary secondary tertiary sector in India, उसमें सब टॉपिक क्या है, what are the reasons behind the rising tertiary sector, ठीक है। टर्शरी सेक्टर में राइज क्यों देखने को मिल रहा है हमें, तो अब वहां पे यही पूछा गया है टर्शरी सेक्टर में राइज हुआ तो उसके उससे जुड़ा हुआ एक स्टेटमेंट है कि पिछले कुछ दशकों में अगर आप देखोगे, पिछले कुछ डिकेड्स में अगर आप देखोगे तो कुछ न्यू सर्विसेज इमर्ज हुई है, ठीक है, और जो आज बहुत इंपॉर्टेंट और एसेंशियल हो गई है। तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स, प्राइवेट हॉस्पिटल्स आए हैं, जरूरी है, एसेंशियल है, लेकिन ये तो हमेशा से रहे। प्रोफेशनल ट्रेनिंग ये भी हमेशा से रहा है, ठीक है। इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी और इंश्योरेंस, तो अब आपको क्या सही लग रहा है, ठीक है। तो I guess majority of you are going to opt the option C, तो option C is the right answer for this question. जी हाँ, ऑप्शन uh, जो सी है वो इस सवाल का सही जवाब है, ठीक है। अगला सवाल, in which type of unemployment more people are employed than required, ठीक है, मतलब in which type of unemployment, देखो शब्द को अच्छे से सुनना, अनएम्प्लॉयमेंट एक तरह की बेरोजगारी है, मतलब लोग काम कर रहे हैं लेकिन बेरोजगार है, तो आपको वही आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। अब हम किस पे आ गए, हम इस पे आ गए where are most of the people employed वाला जो सब टॉपिक है आपका, तो where are most of the people employed, तो हम देखते हैं वो जो ग्राफ से दो, तो उसमें हमने आपको थ्योरी पार्ट पे समझाया भी है कि, और ये क्वेश्चंस के थ्रू इतनी समझ में भी आ गया आपको क्या कि सेक्टर्स की अगर बात करें तो कंट्रीब्यूशन टर्सरी सेक्टर का ज्यादा है, लेकिन एम्प्लॉयमेंट ज्यादा कहां पे, प्राइमरी सेक्टर में है। प्राइमरी सेक्टर में ज्यादा एम्प्लॉयमेंट मतलब क्या है कि प्राइमरी सेक्टर के लोग अपनी फुल पोटेंशियल पे काम नहीं कर पा रहे हैं, और जब आप फुल पोटेंशियल पे काम नहीं करते तो आप अंडर एम्प्लॉयड होते हो, ठीक है, हिंट दे दिया मैंने, आप अंडर एम्प्लॉयड होते हो। टर्शरी सेक्टर में जॉब को क्रिएट करने की जरूरत है, ठीक है, और क्योंकि अधिकतर लोग कहां काम कर रहे हैं, तो देखो आप जैसे देखोगे तो near about fifty percent of the population is engage in primary sector. तो प्राइमरी सेक्टर में लोग ज्यादा काम कर रहे हैं लेकिन उसका जीडीपी में उतना कंट्रीब्यूशन नहीं है, इसका मतलब लोग अपनी फुल पोटेंशियल पे काम नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो in which type of Unemployment, more people are employed than required, जरूरत से ज्यादा लोग कहां काम करते हैं, ठीक है, तो सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट नहीं होता है वो, डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट और ऑल ऑफ the above. तो the right answer is disguised unemployment, ठीक है। तो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट को ही अंडर एम्प्लॉयमेंट कहा जाता है। अंडर एम्प्लॉयमेंट क्या है, तो एक situation where the person is not working up to his और हर फुल पोटेंशियल, आप अपनी फुल पोटेंशियल पे काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है, और या फिर कह सकते हैं कि अगर काम कर रहे हैं तो आपकी वहां जरूरत नहीं है, मतलब कि people are employed, more people are employed than required, तो जितने लोगों की जरूरत है उससे ज्यादा लोग काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे B is the right answer for this question, ठीक है, तो B is the right answer for this question. चलो एक और सवाल आया, ठीक है, इस सवाल को देखो अच्छे से, क्या है, which organisation conducts a survey on employment and unemployment, ठीक है, survey on employment and unemployment की अगर हम बात करें तो नरेगा है, एनएसएसओ है, आईएलओ है और नीति आयोग है। अब आपको यहां पे थोड़ा लॉजिक लगाना है। लॉजिक क्या है, नरेगा तो हमारा स्कीम में आ जाएगा, ठीक है, जिसका नाम बाद में क्या कर दिया है, मनरेगा कर दिया है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जो तो अल्टीमेटली वो लेबर्स के इंटरेस्ट के लिए काम तो करती है, तो लेबर्स का एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट वो अलग फैक्टर हो जाएगा पूरा, ठीक है। आईएलओ इंटरनेशनल मतलब लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, इससे हम अभी क्या कह सकते हैं कि डाउटफुल लिस्ट में डाल देते हैं। नीति आयोग, तो नीति आयोग का तो काम क्या है, नीति आयोग एक तरह से क्या है, प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस करके आया, वो तो गवर्नमेंट को एक तरह से गवर्नमेंट का कह सकते हैं कि गवर्नमेंट का थिंक टैंक है, गवर्नमेंट की पॉलिसीज के ऊपर विचार करता है, ठीक है। अब ये सैंपल वैम्पल कलेक्ट करने का काम किसका होता है, तो यहाँ पे सैंपल ही कलेक्ट करवाया जा रहा है ना, सर्वे करवाया जा रहा है कि कितने लोग आ, के पास में रोजगार है, कितने लोग बेरोजगार घूम रहे हैं, पकड़ के लाओ इन्हें, ठीक है। तो ये एनएसएसओ का काम होता है। तो A is the right answer for this question, NSSO, national sample survey organisation, NSSO is is the right answer for this question, ठीक। अगला सवाल देखो, choose the correct statement, choose the correct statement from the following. Under employment जो भी पढ़ के आए, डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, अंडर एम्प्लॉयमेंट कब होता है, अच्छे से पढ़ना है क्वेश्चन, मजेदार है, आसान है, लेकिन ट्रिकी है। अभी हमने डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट पढ़ के आए कि जहां पे क्या है, जितने लोगों की जरूरत है उससे ज्यादा लोग काम कर रहे होते हैं, तो क्या होता है, डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट होता है। डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट को ही अंडर एम्प्लॉयमेंट कहा जाता है। पूरे हिंट दे दिए मैंने, अब पढ़ो और देखो आंसर देखो क्या हो सकता है। When people are not willing to work, ठीक है, तो when people are not willing to work तो उसे क्या कहेंगे, ये तो इच्छा से बेरोजगार है, मतलब वो काम करना ही नहीं चाहते तो आप क्या कर लोगे, ठीक है। तो when people are not willing to work तो ये तो क्या है, खुद इच्छा से बेरोजगारी मिली है इंसान को। When people are working slowly, जब लोग क्या काम कर रहे हैं, स्लोली स्लोली काम कर रहे हैं, तो वो क्या बोलेंगे, तो ये रोजगार तो है इंसान के पास में, लेकिन कैसे काम कर रहा है, बहुत धीरे धीरे काम कर रहा है, तो ये तो रोजगार हो गया, अंडर एम्प्लॉयमेंट की कैटेगरी में नहीं आएगा, ठीक है। When people are working less than what they are capable of doing, मतलब यू आर अंडर एम्प्लॉयड, आप जितना काम कर सकते हो उससे आप कम काम कर रहे हो, ठीक है, आप कम काम कर रहे हो इसीलिए हमें क्या करना पड़ रहा है, दूसरे लोगों को काम पे रखना पड़ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि हाँ, ये स्थिति जो दर्शाती है, ये स्थिति अंडर एम्प्लॉयमेंट को दर्शाती है, ठीक है। तो C is the right answer I guess. अभी हम पक्का लॉक क्यों नहीं लगाएंगे, क्योंकि चौथा ऑप्शन नहीं पढ़ा है हमने, ठीक है। तो when people are not paid for their job, ठीक है, जब लोगों को जॉब के लिए पे नहीं किया जाता तो अंडर एम्प्लॉयमेंट नहीं होता है, तो वहां तो एम्प्लॉयमेंट में धोखा होता है उनके साथ, ठीक है। तो C is the right answer for this question. चलो C is the right answer for this question. Question number 36 देखो अब क्या है, which of the following statement is correct about the agriculture sector. Agriculture sector के बारे में कौन सा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। Which of the following statement is correct about the agriculture sector. The agriculture sector shares the largest contribution in GDP. तो जीडीपी में लार्जेस्ट कंट्रीब्यूशन तो किसका है, टर्शियरी सेक्टर का है, सर्विस सेक्टर का है, तो ये तो गलत हो गया, ठीक है। The agriculture sector employs the largest number of people in India. जी हाँ, स्टेटमेंट तो सही है कि लार्जेस्ट नंबर ऑफ पीपल को एम्प्लॉय करता है, लेकिन अभी हम टिक नहीं लगाएंगे, अभी हम आगे के स्टेटमेंट पढ़ेंगे। The share of agriculture sector in GDP has been rising over year. Rising नहीं, डिक्लाइनिंग, ठीक है। तो जो आप देखोगे तो इंडिपेंडेंस के बाद के टाइम पीरियड में हमारा जैसे जो 70, 70, 71 के टाइम पीरियड के जो चार्ट दिए गए आपकी बुक में, उन ग्राफ्स को देखोगे ना तो आपको समझ में आएगा कि पहले क्या है, जीडीपी में कंट्रीब्यूशन प्राइमरी सेक्टर का ज्यादा होता था, लेकिन over the period of time क्या देखने को मिला है कि जीडीपी में जो कंट्रीब्यूशन है वो डिक्लाइन हुआ है प्राइमरी सेक्टर का, ठीक है। तो the share of agriculture sector in GDP has been rising over year, तो ये क्या है, गलत है। The share of agriculture sector in GDP has been fixed. Fixed तो कुछ नहीं होता है, ठीक है, फिक्स्ड कुछ भी नहीं होता है दुनिया में। यहाँ पे क्या होता है, हर चीजें, हर चीज बदलती है, change is the law of nature, nature, ठीक है। तो उसके हिसाब से ये स्टेटमेंट भी गलत है। तो सही क्या है, B. B is the right answer for this question. तो आपको ध्यान रखना है बी जो है, option B is the right answer for this question. आगे बढ़े, अगला सवाल देखो क्या है। तो एमजी नरेगा, एमजी नरेगा भी कहते हैं, मनरेगा होता है वो, ठीक है। तो अगर हम Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act की बात करें, अब देखो मैं आपसे वही कह रहा हूं ना, एक टॉपिक से 1000 क्वेश्चन बन सकते हैं, एक टॉपिक से 1000 क्वेश्चन बन सकते हैं। आपको वो चीज ध्यान में रखना होगी कि Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act ये क्या है, ये इसका क्या है, जैसे Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act का फुल फॉर्म लिखने को आ सकता है, ठीक है, मनरेगा का फुल फॉर्म लिखने को आ सकता है, तो ये फुल फॉर्म ध्यान रख लेना। क्लियर हुआ? तो उस हिसाब से कब एक्ट पास हुआ था 2005 में, तो फैक्चुअल डिटेल्स तो आपको ध्यान रखना ही है, कंसेप्ट तो हम बता ही रहे हैं, फैक्चुअल डिटेल्स भी ध्यान रखना, क्वेश्चन कहीं से भी किसी भी तरह से आ सकता है, ठीक है। तो MNREGA has guaranteed dash days of employment, ठीक है, in a year in many districts of India. What are correct number of days, कितने दिन का काम दिया है, ठीक है। अगर आप मनरेगा के वर्कर हैं तो आपको कितने दिन का गारंटीड एम्प्लॉयमेंट दिया है, ठीक है, तो 100 डेज। अभी आप सोचेंगे सर 365 दिन होते, 100 दिन का काम दे दिया, बाकी के दिन क्या करेंगे, तो खुद भी तो कुछ कर रहे हो, ठीक है। तो वर्कर्स खुद भी कुछ कर रहे होते हैं, ऊपर से क्या उनको 100 डेज का गारंटीड एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड किया जाता है, किसके द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा। और अगर वो एम्प्लॉयमेंट देने में फेल हो जाती है तो गवर्नमेंट क्या करती है, उन्हें अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस देती है, मतलब बेरोजगारी भत्ता मिलता है। हाँ, हमने आपसे प्रॉमिस किया था हम आपको काम देंगे, काम नहीं है हमारे पास तो लो पैसे तो ले ही लो, इस तरह से, ठीक है। तो 100 डेज का गारंटीड एम्प्लॉयमेंट मिनिमम वेज के दर से दिया जाता है, तो इससे क्या है, लोगों को, लोग जो बेरोजगार की तरह घुमा करते हैं ना, तो वो बेरोजगार की तरह नहीं घूमेंगे, उनके पास काम रहेगा, ठीक है। और how to create more employment वाला जो टॉपिक था उसके अंदर क्या है, उसके अंदर जैसे अगर आप देखोगे तो how to create more employment में गवर्नमेंट के द्वारा स्कीम्स चलाया जाए, तो one such scheme for creating employment, employment generation programme जो है, ठीक है, वो क्या है, मनरेगा की कैटेगरी में आ जाता है। मतलब MNREGA is one such example, ठीक है, वन सच स्कीम। तो 100 days employment, B is the right answer for this question, ठीक है। आगे देखो अगला क्या है। अब मनरेगा 2005 जो है implements the dash in about 625 districts of India. तो मनरेगा जो है Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, ये जो स्कीम है, इस स्कीम के चलते किस चीज को इंप्लीमेंट किया गया है। ऑप्शंस देखो, अगर स्टेटमेंट पढ़ने के बाद कंफ्यूजन क्रिएट होता है तो दूसरी चीज ये क्या करो कि ऑप्शन देखा करो। ऑप्शंस क्या कह रहे हैं, right to property, right to education, right to work, right to life. अब क्या है, right to life broad right होता है, लाइफ राइट होता है हमारा, कि मतलब जीने का अधिकार हो। लेकिन जीने का अधिकार मतलब क्या है कि बस छोड़ दिया तो जीते रहोगे, नहीं, जीने के लिए आपको काम भी चाहिए, जीने के लिए आपको शुद्ध वातावरण भी चाहिए, जीने के लिए पानी भी चाहिए, खाना भी चाहिए, सब कुछ चाहिए ना। तो राइट टू लाइफ के अंडर में क्या आप जैसे देखोगे ना तो राइट टू वर्क भी आता है। तो मनरेगा जो है वो राइट टू वर्क का एक पार्ट होता है, ठीक है। तो implement the right to work मतलब कि मेरे पास काम हो, ये भी मेरा अधिकार हो, गवर्नमेंट इस चीज का भी ध्यान रखे। तो right to work is the right answer for this question, ठीक है। तो MNREGA 2005 implements the right to work in about 625 districts of India. तो right to work, C is the right answer for this question, ठीक है, C is the right answer for this question. चलो तो अब देखो क्या है, sectors on the basis of activity या फिर प्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो वो हमने कंप्लीट कर लिए, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, ठीक है। कंपेयर करो जीडीपी क्या होता है, वो सारी चीजें, final goods, intermediate goods, historical shift जो देखने को मिला है कि शुरुआत में क्या है, प्राइमरी सेक्टर में लोग काम करते थे, फिर सेकेंडरी सेक्टर की तरफ गई इकोनॉमीज और फिर अल्टीमेटली टर्शरी सेक्टर की तरफ गई इकोनॉमीज, वो सारा सब कुछ पढ़ लिया। फिर अगर हम इंडियन कंटेक्स्ट में प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी सेक्टर की बात करते हैं तो इंडियन कंटेक्स्ट में प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर ने कैसा परफॉर्म किया है ये भी हम पढ़ चुके हैं, ठीक है, ये भी हम पढ़ चुके हैं। अब हम आते हैं किस चीज पे कि इकोनॉमी जो है ना, Sectors of Indian Economy की हम बात करें तो बेसिस बदलोगे तो आउटकम बदल जाएगा। तो इकोनॉमी को आप क्या कर सकते हो, ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में भी क्लासिफाई कर सकते हो। कांता और कमल की कहानी सुनी है, ठीक है, कांता और कमल की कहानी हमने मतलब हमारे बुक में जो बॉक्स में है तो बताया गया है कि किस तरह से कांता एक ऑफिस में काम करने जाती है, फिक्स टाइम पीरियड होता है, छुट्टियां भी मिलती है और मेडिकल बेनिफिट्स वगैरह भी मिलते हैं। कमल के साथ में केस उल्टा है, कमल को क्या बेचारे को दुकान पे बुलाते हैं, सुबह से शाम तक काम करवाते हैं और मतलब बेनिफिट्स के नाम पे क्या है, चाय मिली तो मिली, एक चाय मिल जाती है, ठीक। तो वो सारी समस्याएं थी, तो वो दो एग्जाम्पल थे, बाकी आपको एसेंस समझना है, आपको टॉपिक की थीम समझना है। तो ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर्स जो है on the basis of working condition के हिसाब से अगर हम देखें तो यहां पे क्या देखने को मिलेगा, which of the following example does not fall under organise unorganised sector, ठीक है। तो अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर मतलब क्या है कि जहां पे कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं है, मनमर्जी चलती है एम्प्लॉयर्स की, ठीक है, कोई दूसरे बेनिफिट्स नहीं है, गवर्नमेंट की रेगुलेशंस के अंडर में नहीं है। तो आपको क्वेश्चन में यह पता करना है कि which of the following examples Does not fall under unorganised sector, ठीक है, अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर के अंदर नहीं आते हैं। तो फार्मर इरिगेटिंग हिज फील्ड, ठीक है, a farmer irrigating his field, ठीक है, ये तो क्या है, एक किसान है वो अपने खेत पे काम कर रहा है, लेकिन उसको कौन, मतलब उसका ध्यान रखने वाला कौन है, एक तरह से गवर्नमेंट के अंडर में सुपरविजन में भी नहीं है, ठीक है, उसको कोई बेनिफिट्स नहीं है कि अगर फसल नहीं हुई तो क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, तो उस तरह से क्या है वो एक अनऑर्गेनाइज सेक्टर का पार्ट हो गया, हमें डज नॉट पता करना है, ठीक है। A daily wage labourer working for a contractor, एक डेली वेज लेबरर है, कॉन्ट्रैक्टर क्या काम करता है, दिन भर मेहनत करता है, शाम को पैसे मिल जाते हैं, बस उसका वर्किंग एटमॉस्फेयर इतना ही है, तो ये भी क्या है, ये भी अनऑर्गेनाइज सेक्टर में चले गया। A doctor in a hospital treating a patient, ठीक है, इसको अभी हम क्या रखते हैं, मतलब कैटेगरी में रखते हैं कि हाँ ये एक ऑर्गेनाइज सेक्टर हो सकता है, लेकिन ऑप्शन पहले पूरे पढ़ो। तो handloom weaver working on a loom in her house, अब क्या है, खुद से मतलब स्वरोजगार है ना, वो तो बेचारी खुद अपना क्या चल रही है, हैंडलूम चलाती है, साड़ी वाड़ी बनाती है, साड़ी चुन्नियां, ठीक है, अगर लेकिन उससे कुछ हो गया तो उसका ध्यान रखने वाला कौन, कोई नहीं है, गवर्नमेंट सुपरविजन में नहीं है, कोई बेनिफिट्स नहीं है, तो ये भी अनऑर्गेनाइज्ड है। अब ये भी अनऑर्गेनाइज्ड, ये भी अनऑर्गेनाइज्ड, ये भी अनऑर्गेनाइज्ड, तो सही आंसर क्या होगा आपका, सी, ठीक है, तो option C is the right answer, क्योंकि एक डॉक्टर जिस हॉस्पिटल में काम कर रहे हैं तो उन्हें हो सकता है वो हॉस्पिटल पेंशन, ठीक है, दूसरे बेनिफिट्स, ये मेडिकल फैसिलिटीज, आप खुद का ही मेडिकल है हो तो ठीक है, तो ये सारी चीजें डॉक्टर को मिलेगी, तो डॉक्टर क्या है, एक ऑर्गेनाइज सेक्टर का पार्ट हो गए, ठीक है। अगला सवाल, सवाल देखो क्या है, manufacturing units in unorganised sector are, manufacturing units in unorganised sector, unorganised sector में जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होते हैं ना, मान लो क्या ये एक कॉटेज इंडस्ट्री टाइप से छोटी सी फैक्ट्री चल रही है, गवर्नमेंट को पता ही नहीं, घर के अंदर फैक्ट्री चला रहे हैं, तो ऐसे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट जो है अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स में, ठीक है, they are not subject to the government regulation. जी हाँ, गवर्नमेंट तो कोई ध्यान ही नहीं रख पा रही है ना, गवर्नमेंट को पता ही नहीं है। Subject to the government regulations नहीं, गवर्नमेंट से तो कुछ लेना देना ही नहीं है। फिर क्या है, subject to central bank regulation, ये भी नहीं है, नन ऑफ the above भी नहीं है। अब चार में से एक तो चूज करना पड़ेगा, जब तीन नहीं है तो क्या है, चौथा अपने आप सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो A is the right answer for this question, A is the right answer for this question. आया समझ में? चलो अगला सवाल देखो क्या है। अगला सवाल मतलब ये ए ऑटोमेटिकली आया। अब देखो सवाल, which among the following features of uh, which which among the following are uh, is लिखो, ठीक है, which among the following is a feature of unorganised sector, ठीक है, इनमें से क्या एक अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर का फीचर है? ध्यान से पढ़ना, अनऑर्गेनाइज्ड, ऑर्गेनाइज्ड अनऑर्गेनाइज्ड में क्या होता है, भ्रम हो जाता है, क्योंकि वो अन नहीं देख पाए, ऑर्गेनाइज्ड देख लिया, जल्दीबाजी में कभी भूल गए कुछ एक आधा लेटर तो गड़बड़ हो जाती है, ठीक है। तो अब देखो और पता करो कि कौन सा अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर का फीचर है, ठीक है। Fixed number of working hours, मतलब इतने घंटे आना है, इतने घंटे आके काम करके चले जाना है, ठीक है, इतने घंटे काम करके चले जाना, तो ये क्या है, ये ऑर्गेनाइज सेक्टर का पार्ट है। जी हाँ, ये ऑर्गेनाइज सेक्टर का पार्ट है, क्योंकि ऑर्गेनाइज जैसे बोल दिया ना कि नौ से पांच काम करना है बस, उसके बाद में क्या घर जाओ, घूमो फिरो, ऐश करो।
ठीक। लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में क्या है, तो कमल की जो आपने स्टोरी पढ़ी होगी, क्या है, बेचारे को सुबह से बुला लेते हैं, फेस्टिवल्स के टाइम में रात तक काम करवाते हैं, ठीक है, तो वो सारी स्थिति रहती है। तो fix fix number of work hour ये कहां पे होता है, ये तो ऑर्गेनाइज सेक्टर में होता है जहां स्वर्ग होता है, ठीक है। फिर क्या है, पेड हॉलीडेज, ये भी ऑर्गेनाइज सेक्टर का पार्ट है। फिर क्या है, एम्प्लॉयमेंट इज इनसिक्योर, मतलब क्या है कि आपको कभी भी काम पे से निकाल दिया जाएगा। ऑर्गेनाइज सेक्टर में ऐसा नहीं होता है, ये कहां होता है, ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर में होता है, तो ये आंसर होना चाहिए। लेकिन चौथा पढ़ो, रजिस्टर्ड विद द गवर्नमेंट, जी हाँ, तो रजिस्टर्ड विद द गवर्नमेंट ये तो ऑर्गेनाइज सेक्टर होता है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर नहीं होता है। तो सिंपल सा C is the right answer for this question, ठीक है, सिंपल सा C is the right answer for this question. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखो, which of the following is the correct meaning of organise sector. अब आपको ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज्ड के बारे में बहुत कुछ पता चल रहा है ऑप्शन से ही, तो अब आपको आइडेंटिफाई करना है खुद। देखो क्या है, तो the terms of employment are regular, ये फीचर है क्या ऑर्गेनाइज सेक्टर का, देखते हैं। It is outside the control of government, outside the control of government होता है क्या, नहीं, outside the control of government थोड़ी ना होगा। जॉब्स आर इरेगुलर, नहीं, जॉब्स भी रेगुलर होती है। सैलरी is लो, नहीं, सैलरी रिलेटिवली क्या होती है, अच्छी होती है ऑर्गेनाइज सेक्टर में, ठीक है। ऑर्गेनाइज सेक्टर में अगर आप काम कर रहे हैं तो आपको अनऑर्गेनाइज सेक्टर से अच्छा पैसा मिलेगा, ठीक है। अब वो एक बात अलग है कि अगर आप अनऑर्गेनाइज सेक्टर में क्या कर रहे हैं, लूट वूट डाल रहे हैं, ठीक है, कहीं पे क्या कर रहे हैं आप डकैती डाल देते हो तो आपको पैसा खूब मिलेगा, लेकिन क्या है वो अनऑर्गेनाइज में रहेगा और वो क्राइम है, करना मत, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, सैलरीज आर लो, नहीं ऐसा नहीं होता है। ऑर्गेनाइज सेक्टर में compare to unorganised sector salaries are pretty good, ठीक है। तो उस केस में क्या है, ये वाला जो पार्ट है ना कि terms of employment are regular, कि आपको कितने घंटे काम करना है, कितने दिन हफ्ते में काम करना है, वो सारी चीजें क्लियर होती है, रेगुलर होती है, स्पेसिफाइड होती है, ठीक है। तो वो किसका फीचर होता है, टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट जो होता है, ठीक है, वो ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर का होता है। अब देखो ये सवाल, और इस सवाल को तसल्ली से देखो अच्छे से, मैं हट जाता हूं और फिर इसका आंसर बताना मुझे। कॉलम ए है, कॉलम बी है, देख लिया अच्छे से। अब देखो क्या कॉलम ए में कुछ आ, मतलब आपको प्रोफेशंस दिए गए हैं, कॉलम बी में आपको organised, unorganised, public sector, private sector, इस तरह से कुछ नाम दिए गए हैं। पब्लिक सेक्टर क्या है, प्राइवेट सेक्टर क्या है, वो आपको बता ही चुका हूं स्टार्टिंग में कि owned by government is public sector and owned by private individual is a private sector. अब आपको क्या करना है, सही जोड़ी पता करना है, और जोड़ी जो है रब ने मिला दी है इधर नीचे, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, इसमें से एक आंसर चूज करना है। तो देखो क्या है, tea maker with a street stall, मतलब चाय की एक गुमटी लगी हुई है, पानी वानी गिर रहा है तो बढ़िया पीते हैं ना अपन चाय जाके, ठीक। तो वो क्या है, वो tea maker with street stall जो है वो किस कैटेगरी में आएगा इनमें से, ऑर्गेनाइज्ड नहीं, ऑर्गेनाइज्ड तो नहीं होगा, अनऑर्गेनाइज्ड चलो समझ लेंगे, पब्लिक, प्राइवेट, तो प्राइवेट खुद की गुमटी है, ठीक है, तो प्राइवेट में जा सकता है वो। चलो अभी अभी देखो कूदना मत कभी भी ऑप्शन पे एकदम, बस क्या सर इस पे लगा दो, सब पूरा देख लेना अच्छे से, मुआयना कर लेना। गवर्नमेंट ऑफिशियल जो है तो ऑप्शन में आपके पास क्या है, पब्लिक सेक्टर है, प्राइवेट सेक्टर है, ऑर्गेनाइज्ड अनऑर्गेनाइज्ड है। गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ऑर्गेनाइज्ड में भी आते हैं, ठीक है, तो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइज में आते हैं। टू का मतलब बी का फर्स्ट लगा दे, क्या लगा सकते हैं, लेकिन अभी लगाएंगे नहीं। A CEO in technology company, ठीक है, CEO in a technology company का क्या होगा, प्राइवेट सेक्टर का पार्ट है वो, हमें इतना पता है, वो ऑर्गेनाइज में भी प्राइवेट में भी है। तो अब ऑर्गेनाइज तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, आप किसको सेलेक्ट करोगे बताओ, ठीक है।
An editor in publication, an editor in publication जो है ना, तो वो क्या है, वो भी एक पब्लिकेशन प्राइवेट सेक्टर में भी आ सकती है, ऑर्गेनाइज सेक्टर में भी आ सकती है। अब ऐसा हो रहा है ना कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि जोड़ियाँ जो एक से ज्यादा मल्टीपल परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस बन रहे हैं, तो अब आप किसको सेलेक्ट करोगे बताओ। तो अब यहाँ पे ऑप्शंस की मदद लो। हम क्या देख सकते हैं इन सारी चीजों में, एक चीज तो आइडेंटिफाइड है कि एक tea maker with street stall जो है ना, तो उसका जो वजन है वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर पे ज्यादा जा रहा है। तो ए का टू देखो, ए का टू टॉर्च लेके चलो, ए का टू, ए का टू, ए का टू, ये है ए का टू, ठीक है। तो इसको अभी कंसीडर करते हैं। अब इसमें ये क्या कह रहे हैं, बी का थ्री, बी का थ्री अगर जैसे हम देखें ना, तो बी का थ्री, बी का थ्री मतलब पब्लिक सेक्टर, तो गवर्नमेंट ऑफिशियल पब्लिक सेक्टर, ये भी वजन ज्यादा लग रहा है कि गवर्नमेंट ऑफिशियल है, पब्लिक सेक्टर है, तो उस तरह से कनेक्ट हो रहा है। बी का थ्री। अब सी का फोर, सी का फोर मतलब क्या है, a CEO in technology company. देखा आपने पहले आइडेंटिफाई करा, ऐसा नहीं कि बस हर ऑप्शन का वो करके देखोगे, आप आइडेंटिफाई करो CEO in a technology company, तो टेक्नोलॉजी कंपनी में सीईओ मतलब सी का फोर यानी प्राइवेट सेक्टर, जी हाँ। अब वो सीईओ जो होगा ना वो पब्लिक सेक्टर में नहीं जाएगा, वो प्राइवेट सेक्टर में आएगा, ये ऑप्शन उसके लिए बंद हो गया। तो अगर आप ऐसे देखोगे कि सी का थ्री कहीं दिया है, सी का थ्री कहीं दिया है, तो सी का थ्री कहीं दिया ही नहीं है, खत्म बात, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, CEO in a technology company private sector का ही पार्ट होगा। एन एडिटर इन पब्लिकेशन, तो अब एन एडिटर इन पब्लिकेशन की बात करें तो वो एक ऑर्गेनाइज सेक्टर का पार्ट है, तो ये यहाँ पे हो गया, गवर्नमेंट ऑफिशियल एक पब्लिक सेक्टर का पार्ट हो गया, और ये यहाँ पे हो गया। तो ये क्या है, बेस्ट पेयर्स बन रहे हैं इस तरह से, और ये सारे पेयर आपको ऑप्शन ए में दिख रहे हैं। अब जैसे अगर हम दूसरा ऑप्शन उठाए कोई सा, सी वाला ऑप्शन उठाते हैं, तो ए का थ्री कह रहे हैं वो, मतलब tea maker with street stall, वो पब्लिक सेक्टर में आएगा क्या, नहीं आ सकता, तो ये ऑप्शन क्या हो गया अपने आप में कैंसिल हो गया, ठीक है। फिर अगर देखें तो सी ए का फर्स्ट कह रहे हैं, a tea maker with street stall organise sector में है क्या, नहीं, तो ये ऑप्शन भी क्या हो गया अपने आप में कट हो गया, ठीक है। तो इस तरह से चीजों को ध्यान रखना है। तो राइट आंसर क्या होगा हमारा, A is the right answer for this question, ठीक है, A is the right answer. A में आपको पेयरिंग सही बैठने देखते देखने को मिल रही है, फाइन। अगला सवाल देखो क्या है, अगला सवाल हमारा, a retirement saving scheme introduced by the government. Organised unorganised sector पढ़ रहे हो, ऑर्गेनाइज सेक्टर में हमने आपको बताया बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं, गवर्नमेंट के रेगुलेशन के अंडर में होता है सब कुछ, तो बहुत सारे बेनिफिट में से एक बेनिफिट यहां भी आएगा, रिटायरमेंट सेविंग स्कीम, मतलब आप रिटायर हो जाएंगे, बूढ़े हो जाएंगे, जब आप काम थोड़ी ना कर पाएंगे, मैं भी नहीं कर पाऊंगा, ठीक है, लेकिन टीचिंग तो ऐसी है कि कभी भी कर सकता है इंसान, मेरे, मेरी तो ऐसा इच्छा होती है कि मरने के बाद भी कर ले इंसान टीचिंग, ठीक है। फिर क्या है, फिर अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या ऊपर जाके भगवान के बच्चों बच्चों को पढ़ा दो। यहाँ पे क्या है कि a retirement saving scheme introduced by the government, ठीक है, गवर्नमेंट के द्वारा जो एक, अब क्योंकि ऑर्गेनाइज सेक्टर है तो organise sector is under the government supervision, ठीक, तो उस केस में क्या है, उस केस में अगर आप देखोगे तो ग्रेचुइटी, प्रोविडेंट फंड, एंटरप्राइज और सब्सिडी, चार ऑप्शन दिए। सब्सिडी तो मतलब क्या होता है, सब्सिडी मतलब आपको बेनिफिट मिलना कि सौ रुपए का सामान है, पचास आप दे दो, पचास आपके बिहाफ पे गवर्नमेंट दे देगी, तो सब्सिडी हटा दिया। एंटरप्राइज तो सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए ऑप्शन कम पड़ गए थे तो एक ये लगा दिया, ठीक है। अब ग्रेचुइटी और प्रोविडेंट फंड में अगर आप कंफ्यूज हैं तो देखो ग्रेचुइटी मतलब कब मिलती है आपको पता है, ग्रेचुइटी कब पे
की जाती है कंपनी के द्वारा कि आपने चार साल कंप्लीट कर लिए मान लो किसी फर्म में, तो आपको क्या इतना पैसा कंपनी की तरफ से एक कह सकते हैं टोकन ऑफ एप्रिसिएशन की तरह, तरह दिया जाता है, ठीक है। तो ग्रेच्युटी नहीं होगा, ठीक है, ग्रेच्युटी नहीं होगा। क्या है, प्रोविडेंट फंड जो है ना, तो पीएफ कटता है आपकी सैलरी में से, एक छोटा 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 पैसे काटते रहते हैं। जब वो पैसे कटते हैं ना सैलरी में से, बड़ा बुरा लगता है कि यार इतने कम करके दे दी सैलरी, लेकिन वो क्या है, वो हमारी रिटायरमेंट के टाइम पीरियड के लिए फंड इकट्ठा किया जाता है। तो provident fund is the right answer for this question, ठीक है, B is the right answer. Fine. अगला सवाल देखो क्या है, which of the following examples does not fall under the unorganised sector. कौन सा एग्जांपल अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर के अंदर नहीं आता है? A shoe maker mending shoes, ठीक है। तो आप क्या देखते हैं कि चौराहे पे जूते सुधारने वाला इंसान क्या जूते बता रहा है, आ, मतलब बना रहा है, गाने गा रहा है, वो सारा, तो वो किसमें आ जाएगा? वो खुश है लेकिन वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में है, ठीक है। फिर क्या हो रहा है, a daily wage labourer working to build a house, daily wage worker है, सुबह से काम पे गए, शाम तक काम किया, पैसे मिल गए, बात खत्म। उसके अलावा क्या है और दूसरे कोई बेनिफिट्स नहीं है। तो ये किसमें आ जाएगा? ये भी अनऑर्गेनाइज्ड में आ जाएगा। हमें क्या पता करना है, not fall under the unorganised sector, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन आना तय है। केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन की बात करें हम, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन की बात करें, तो ऐसे ही क्वेश्चन बनेंगे। An HR employee working for a software company, ठीक है, एक सॉफ्टवेयर कंपनी के लिए एक एचआर एम्प्लॉय जो काम कर रहा है तो वो क्या रहेगा, वो एक ऑर्गेनाइज सेक्टर में आएगा ना, वो एक ऑर्गेनाइज सेक्टर में आएगा, कंपनी ध्यान रखती है, ठीक है। फिर क्या है, a cook cooking the in the house of her house, ठीक है, in the house of her house, क्या है ये, ठीक है। तो मतलब स्टेटमेंट में गड़बड़ है, लेकिन अगर एक कुक की बात करें जो किसी के घर में काम कर रहा है, एक मेड है, तो वो भी अनऑर्गेनाइज सेक्टर में ही आना है, ठीक है। ये कुछ इसमें टेक्निकल वो है, ठीक। तो उस तरह से अगर हम समझें तो C is the right answer, क्योंकि सी जो है option C does not fall under unorganised sector, unorganised sector के अंदर में नहीं आता है ऑप्शन सी। आगे बढ़े, अगला सवाल देखो क्या है, Which of the following is a reason for the need of protection of vulnerable people? Vulnerable people कौन होंगे? देखो अब how to protect workers in unorganized sector जो सब टॉपिक है, ठीक है। तो division of sectors on the basis of organised and unorganised हो गया, अनऑर्गेनाइज्ड क्या है, ऑर्गेनाइज्ड क्या है, हो गया, समझ में आ गया। अब अगर हम बात करें तो हम ये देखते हैं, हम ये समझते हैं कि जो अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में वर्कर्स हैं वो वल्नरेबल हैं, उन्हें प्रोटेक्शन की जरूरत है, उन्हें हमें क्या देना पड़ेगा, उन्हें हमें प्रोटेक्शन देना पड़ेगा। क्यों देना पड़ेगा? देखो क्योंकि उनके अगेंस्ट में क्या है, बहुत सारी वल्नरेबिलिटीज काम कर रही है। कैसे प्रोटेक्ट करोगे आप उन्हें? तो आप जॉब सिक्योरिटी दो, ठीक है। अब मान लो क्या है, फार्मर्स जो है तो वो भी अनऑर्गेनाइज सेक्टर में आ गए, तो उन्हें आप क्या करो, सब्सिडी दो, उन्हें अश्योर्ड क्या करो, एमएसपी प्रोवाइड करो कि हाँ हम आपकी फसल खरीद लेंगे। जो अर्बन एरियाज में क्या है, अर्बन एरियाज में जो वर्कर्स काम कर रहे हैं तो उन्हें आप क्या करवाओ, उन्हें किसी तरह की सोशल स्कीम के थ्रू उन्हें मदद करवाया जाए, ठीक है। तो they do not have job security. Vulnerable क्यों है, उन्हें प्रोटेक्शन क्यों देने की जरूरत है? क्योंकि they do not have job security, उनके पास जॉब सिक्योरिटी नहीं है। They are paid less, जी हाँ, उन्हें पैसे भी कम दिए जाते हैं। They have less opportunities. तो तीनों ही फैक्टर सही है जिसके चलते उन्हें प्रोटेक्शन देने की जरूरत है। तो only one, on two only, third only और या फिर वन टू थ्री। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होने वाला आपका? Right answer is option D, one two three is the right answer for this question. ठीक है, अगला सवाल देखो क्या है। अगला सवाल सीधा आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्या which of the following can be a way to help these vulnerable sections. अब प्रोटेक्शन दे, प्रोटेक्शन देना पड़ेगा जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में वर्कर्स काम कर रहे हैं, ठीक है, उनके इंटरेस्ट को सिक्योर करना पड़ेगा। कैसे कर सकते हो? चार ऑप्शन है। They should be offered clothes, क्या कपड़े बांट दो कि यार आप अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हो, कपड़े पहन लो, ऐसा थोड़ी ना होता है, ठीक है। तो वो क्या है, वो तो एक तरह से एक इंसेंटिव हो सकता है कि चलो उनके पास पैसे की कमी है, आपने क्लोथ्स डिस्ट्रीब्यूशन गवर्नमेंट को कपड़े बांट रही है, लेकिन ये उससे प्रॉब्लम खत्म नहीं होगी, ठीक है। They should be they should be sent to another country. Unorganised sector में है यहाँ पे हमारे देश में, चलो दूसरे देश में पहुंचा दो, ये भी गलत है, ठीक है। तो समस्याओं को मतलब ये देखो एक लाइफ लेसन लेते जाओ क्या कि समस्याएं तो आएगी, ठीक है, इस तरह से समस्याएं तो आएगी। अनऑर्गेनाइज सेक्टर में हमारी कंट्री में लोग काम करें तो इसका मतलब ये थोड़ी ना कि उनके बारे में ना सोचा जाए कि उनको दूसरे देश पहुंचा दो। आपको ये देखना होगा कि प्रॉब्लम को खत्म कैसे किया जाए। तो आपके सामने जब लाइफ में चैलेंजेस आएंगे ना, तो भागना मत कि चैलेंजेस से ही दूर चला जाए, उन चैलेंजेस को भगाने की कोशिश करना, ठीक है, संघर्ष करना, सोल्जर हो ना आप, योद्धा हो, अभी आप स्टार्टिंग में बताया था ना। चलो फिर क्या है, they should be given more food. आप तो खाना दे देंगे पेट भर जाएगा, लेकिन उसके बाद आगे क्या, ठीक है। आपने सुना भी होगा बहुत सारे व्हाट्सएप फॉरवर्ड आते हैं क्या कि किसी को दो वक्त की रोटी देने से अच्छा क्या है कि उसे यह सिखा दो कि दो वक्त की रोटी कमाई कैसे जाती है, ठीक। चलो तो मॉरल ऑफ द स्टोरी अच्छी थी, लेकिन अभी हम ऑप्शन हमें ढूंढना है यहाँ पे कि which of the following can be a way to help these vulnerable section, कैसे मदद की जा सकती है। तो they should be offer they should be offered greater safer and varied opportunities to work. जी हाँ, उन्हें ग्रेटर सेफर और वेरिड अपॉर्चुनिटीज फॉर वर्क दी जाना चाहिए ताकि वो क्या कर सके, काम कर सके, काम कर सके। ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करेंगे तो अपने आप समस्याएं खत्म हो जाएगी, ठीक है। अब 48 क्वेश्चन आया हमारा, देखो which of the following statement is not correct, which of the following statement is not correct पता करना है आपको। वर्कर्स फ्रॉम शेड्यूल्ड कास्ट, ठीक है, workers from scheduled caste, tribes and backward communities find themselves in the unorganised sector. जी हाँ, मतलब अगर इसमें ओनली लिख दिया जाता तो क्या होता है, ये डाउटफुल की कैटेगरी में चले जाता, लेकिन यहाँ पे क्या है, सीधा कह रहे हैं कि ये जो कैटेगरी के लोग हैं ये अपने आप को अनऑर्गेनाइज सेक्टर में पाते हैं। जी हाँ, तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में किसी भी कैटेगरी का इंसान हो सकता है and specifically they are there, ठीक है। ये ऐसी की ऐसी लाइन आपको बुक में भी देखने को मिल जाएगी, ठीक है। ये स्टेटमेंट तो सही है, तो करेक्ट है, तो नॉट करेक्ट तो नहीं है, तो मतलब इसको हम क्या करते हैं, इसको हम पास कर देते हैं कि चलो तुम हमारे छन्नी में से निकल गए हो, ठीक है। फिर क्या है, besides getting the besides getting the irregular and low paid work, these workers also face social discrimination. अब क्या हो रहा है कि जब शेड्यूल कास्ट और ट्राइब और बैकवर्ड कम्युनिटीज के जो वर्कर्स रहते हैं वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में है, तो क्या है, इकोनॉमिक वल्नरेबिलिटीज तो उनके अगेंस्ट में काम कर ही रही है, उसी के साथ साथ में क्या है कि उन्हें सोशल डिस्क्रिमिनेशन भी फेस करना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल कि अब जैसे काम कम है और उस दूसरी चीज भी क्या है कि कोई उनको काम देने जाएगा पूछेगा कौन सी जाति से हो, मतलब कास्टिज्म इसी तरह से तो क्या है श्राप है, कौन सी जाति से हो, अच्छा इस जाति से हो तो मैं काम पे नहीं रख रहे हम, ठीक है। तो उन्हें इरेगुलर और लो पेड वर्क के अलावा अलावा क्या करना पड़ता है, सोशल डिस्क्रिमिनेशन भी फेस करना पड़ता है, ठीक है। Protection and support to the unorganised sector worker is thus necessary for both economic and social development. तो ये स्टेटमेंट भी सही है कि उनका प्रोटेक्शन अगर मतलब उन्हें प्रोटेक्ट करना है तो उन, मतलब उनके अपलिफ्टमेंट के लिए उन्हें प्रोटेक्शन, उन्हें सपोर्ट देना बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि उनका इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट दोनों चीजें हो सके, ठीक है। And it is not possible to protect such workers in the unorganised sector, ऐसा नहीं है, ठीक है। ये स्टेटमेंट गलत है, ये क्या है, नेगेटिव स्टेटमेंट है कि पॉसिबल ही नहीं, उनको तो प्रोटेक्ट कर ही नहीं सकते, कर सकते हैं प्रोटेक्ट, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट क्या अपने आप में गलत है, तो option D is the right answer, ठीक है। हमें क्योंकि नॉट करेक्ट स्टेटमेंट पता करना था, तो option D is the right answer for this question. Assertion reason देखो क्या है, तो most families in India have people working in unorganised sector, ठीक है। Most families in India have people working in unorganised sector, statement तो सही है, because organised sector have less opportunities to offer. क्योंकि ऑर्गेनाइज, देखो कोई भी इच्छा से नहीं जाएगा कि चलो चलो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करेंगे, नहीं, उन्हें भी समझ में आता है कि जहां पे रेगुलर पेमेंट ना हो, जॉब सिक्योरिटी ना हो, ऐसी जगह काम करने से क्या मतलब, लेकिन फिर भी काम करता है इंसान, क्यों? क्योंकि कहीं और दूसरी जगह काम नहीं है। तो organised sectors have less opportunities to offer, therefore most of the peoples in most of the families in India have people working in organised sector. तो अब ये असर्शन भी सही है, रीजन भी सही है, और reason is the correct explanation of assertion. So both A and R are true and R is the correct explanation of A. तो आप किसको सेलेक्ट करेंगे? ऑप्शन ए को सेलेक्ट करने वाले हैं हम, ठीक है। तो इसी तरह से अब हम क्या करते हैं, धीरे धीरे आगे बढ़ते बढ़ते इतने सारे सवाल को डिस्कस करते करते हमारे चैप्टर के लास्ट टॉपिक पे आ गए। जो लास्ट टॉपिक कौन सा है? लास्ट टॉपिक है sectors in the term of ownership, public and private sector. Simple है, थ्योरी क्या है कि हमने देखा इकोनॉमिक एक्टिविटीज जो है, ठीक है, सेक्टर्स इन Indian Economy जो है, तो वो अलग अलग बेसिस पे अलग अलग हो गए। प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी सेक्टर होता है on the basis of activities या फिर on the basis of economic, मतलब on the basis of production कह लो, ठीक है, on the basis of working condition, working environment, organised and unorganised. अब on the basis of ownership की अगर बात की जाए कि ओनर कौन है, तो on the basis of ownership public और प्राइवेट सेक्टर होते हैं, पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर होते हैं। अब दोनों को समझना चालू करते हैं। पहला सवाल आप लोगों के लिए देखो क्या है, तो name one type of classification of the economy, ठीक है, one type of classification of the economy. देखो क्वेश्चन क्या है, question is not specific to this topic only, question in general है कि आप इकोनॉमी को अलग अलग, इकोनॉमी के अंदर जो सेक्टर्स हैं अलग अलग बेसिस पे अलग अलग तरह से क्लासिफाई कर सकते हो, तो एक नाम बता दो चलो, ठीक है। Name one type of classification of the economy, urban, rural, public, private, national, state. तो अर्बन इकोनॉमी जैसा कुछ नहीं होता है, रूरल इकोनॉमी जैसा क्लासिफिकेशन कुछ नहीं होता है। हाँ, पब्लिक और प्राइवेट जो है ये एक क्लासिफिकेशन होता है। तो on the basis of ownership, ठीक है, on the basis of ownership economies can be classified into public and private. तो C is the right answer for this question. State और नेशनल जैसा कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन ऑफ इकोनॉमी जो है तो अभी अभी जस्ट एक स्लाइड पहले बताया, on the basis of ownership economics can be, या फिर sectors in the economies can be classified into public and private sector. तो C is the right answer for this question. आया समझ में? तो यहां पर C is the right answer हो गया हमारा। 51 क्वेश्चन नंबर अगला देखो क्या है क्वेश्चन कि the sectors are classified into public and private sector on the basis of on the basis of employment condition, ये तो ऑर्गेनाइज्ड अनऑर्गेनाइज्ड के लिए हो गया। नेचर ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी, तो ये प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी में हो जाएगा। Ownership of enterprise is the right answer. Easy question था, लेकिन मैंने आपको एग्जैक्ट वो बता दिया है क्या कि ओनरशिप ऑफ एंटरप्राइज के बेसिस पर आप सेक्टर्स को पब्लिक प्राइवेट में क्लासिफाई कर सकते हो। C is the right answer for this question, ठीक है। तो ownership of enterprise is the right answer. Number of workers employed in the enterprise ये नहीं है, ठीक है। तो C is the right answer for this question, C is the right answer for this question. चलो अगला सवाल, identify the correct answer from the alternatives provided. Both TISCO and Reliance industries are owned by, तो on the basis of ownership private public होता है। अब टिस्को और रिलायंस आपको पता है, ठीक है, तो रतन टाटा जी हो गए, ठीक है, और अंबानी हो गए। तो अगर आप यहां पे समझोगे ना, यहां पे अगर आप समझोगे तो ये दोनों जो आपको क्या देखने को मिल रहे हैं, इंडस्ट्रीज देखने को मिल रहे हैं, are owned by whom, government, private company, cooperative sector, या फिर jointly by private companies and the government. किसके द्वारा ओन की जा रही है? तो यहां पे आप देखेंगे तो प्राइवेट कंपनी है, तो प्राइवेट सेक्टर का पार्ट है टिस्को भी और रिलायंस भी, ठीक है। अगली चीज देखो क्या है, the motive, the motive of public sector enterprise is, ठीक है, motive of public sector enterprise, public sector enterprise का मोटिव क्या होता है? प्रॉफिट कमाना, entertainment, social welfare and security and none of the above. अब अच्छे से समझो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको चीजें समझ में आना चाहिए। प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर का जो क्लासिफिकेशन है सिर्फ इतना नहीं है कि प्राइवेट सेक्टर क्या है पब्लिक सेक्टर क्या है। थ्योरी पे क्वेश्चन एक ही आ सकता है, सिंपल आपका आसान, कि classify the economic sectors of economic economies on the basis of ownership. तो आप पब्लिक के बारे में लिखोगे, प्राइवेट के बारे में लिखोगे, एग्जाम्पल लिखोगे, और ये पॉइंट लिख सकते हो क्या कि जो पब्लिक सेक्टर होता है उसका मोटिव क्या होता है, पब्लिक सेक्टर में इंडस्ट्रीज क्यों चलाई जाती है पता है? सर्विस प्रोवाइड करने के लिए, लोगों का सोशल वेलफेयर सिक्योरिटी, इस चीज को देखने के लिए। आपने एक चीज देखा होगा कि रेलवेज जो है ना, तो रेलवे से आप जाते हैं आपको सस्ता पड़ता है, क्यों? क्योंकि वहां पे रेलवे को पैसा नहीं कमाना है आपसे, वो आपको सर्विस सर्विस को प्रायोरिटी लेके चल रही है। लेकिन वहीं पे आप किसी प्राइवेट प्लेन से जाओ तो वो क्या करेगा, पैसा कमाएगा। क्यों पैसा कमाएगा? क्योंकि प्राइवेट प्लेन जो होगा ना, वो प्राइवेट प्लेन ऐसा नहीं है कि बस आपको उड़ा के ले जाएंगे कि आपका सपना पूरा कर दे चलो, नहीं, ठीक है। वो जो है तो वो प्राइवेट प्लेयर को पैसा कमाना रहता है। प्राइवेट प्लेयर का, प्राइवेट सेक्टर का प्राइमरी मोटिव ये होता है कि वो आपको आपसे पैसा कमाए, ठीक है। और पब्लिक सेक्टर का प्राइमरी मोटिव क्या होता है? सोशल वेलफेयर और सिक्योरिटी। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली वो इंडस्ट्री जो गवर्नमेंट ने लगाई ना, तो गवर्नमेंट को कहीं खजाना नहीं मिला था कि यहां से खजाना निकाल लो और इंडस्ट्री लगा दो, ठीक है। गवर्नमेंट के पास जो पैसा गया अल्टीमेटली लोगों के द्वारा ही गया गया है, ठीक है। तो हमने टैक्स दिया और हमारे ही टैक्स से क्या करती है वो हमें सर्विस प्रोवाइड करती है। तो जी प्राइमरी मोटिव जो हो गया वो क्या होता है पब्लिक सेक्टर का? Social welfare and security. C is the right answer for this question, ठीक है। C is the right answer for this question. अगला सवाल, अगला सवाल देखो क्या है, how do big private companies contribute in the development of a nation. बड़ी बड़ी प्राइवेट कंपनीज जो होती है उनका मोटिव क्या होगा? प्राइवेट सेक्टर में चलेगी ना। प्राइवेट सेक्टर का मोटिव क्या होता है? पैसा कमाना, प्रॉफिट कमाना। तो वो कंट्री के डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट कैसे कर रही है? वो तो सब अपना जेब भर रही है। नहीं, अपना जेब तो भर रही है, उसके साथ साथ में वो क्या कर रही है? कंट्री के डेवलपमेंट में भी कंट्रीब्यूट करती है। कैसे? क्योंकि जब वो प्राइवेट कंपनियां देश में क्या करती है, अपना एक्सपेंशन करती है, अपने इंडस्ट्रीज को स्टैब्लिश करती है, तो लोग काम करते हैं, लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलता है, लोगों के पास पैसा आता है, तो देश में क्या होता है, एक तरह से लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा तो सब कुछ सही चलेगा, ठीक है। तो यहां पे आपको चीजें ध्यान रखना है। How do big private companies contribute in the development of a nation? तो बिग प्राइवेट कंट्री जो है वो कैसे कंट्रीब्यूट करती है? वो एक तरह से कंट्री में कहीं ना कहीं एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना, ये सारी चीजें। खैर हम ऑप्शन के हिसाब से अगर जाएं तो by increasing the demand for their product through advertisement, नहीं, एडवर्टाइजमेंट करती है ताकि लोग प्रोडक्ट खरीदे, वो एक चीज है, लेकिन उससे कंट्री का डेवलपमेंट नहीं हो रहा कोई, ठीक है। ऑप्शंस और भी देखो, बाय इंक्रीजिंग देयर प्रॉफिट, जी हाँ, उनका प्रॉफिट बढ़ा तो उससे टैक्स तो मिलेगा कंट्री को, लेकिन ये क्या है, एकदम नियरेस्ट आंसर नहीं है, तो इसको अभी हम होल्ड पे रखते हैं, चलो ठीक है। फिर क्या है, by increasing productivity of the country in the manufacturing of industrial goods. हाँ, अब क्या हो रहा है कि वो कंट्री के अंदर कंपनी है, वो कंपनी जो है प्राइवेट इंडस्ट्री जो है, तो वो अपना प्रॉफिट कमाने का काम कर रही है, लेकिन अल्टीमेटली क्या हो रहा है, जो कंट्री की जीडीपी है उसमें ही कंट्रीब्यूट कर रही है ना। हमने क्या देखा था, what what do you understand by GDP? तो जीडीपी का मतलब यही है कि तीनों सेक्टर में जितना प्रोडक्शन हो रहा है, अब प्रोडक्शन अगर कोई प्राइवेट कंपनी भी करेगी तो वो भी जीडीपी में ऐड होगा, कंट्री की इकोनॉमी बड़ी होगी, टैक्स मिलेगा, लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, तो ये एक नियरेस्ट ऑप्शन लग रहा है, ठीक है। By providing private hospital facilities for rich, ठीक है, तो this is just an option, ठीक है, इसको हटा दो। तो C is the right answer for this question. तो आप क्या करेंगे, यहां पे ये चीज ध्यान रखना है कि जो बिग प्राइवेट कंपनीज होती है ये कैसे कंट्री के डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट करती है, तो by increasing productivity of the country in the manufacturing of industrial goods, ठीक है, इंडस्ट्रियल गुड्स के मैन्युफैक्चरिंग में कंट्रीब्यूट करती है वो, ठीक है। आ, अगला सवाल देखो क्या है, इन विच सेक्टर, ठीक है, in which sector activities are not guided by profit motive. Profit motive से गाइडेड नहीं होती है एक्टिविटीज, ऐसा कौन सा सेक्टर है, ठीक है। तो in which sector activities are not guided by profit motive. अब प्रॉफिट किसको कमाना है, प्राइवेट सेक्टर को, पब्लिक सेक्टर को नहीं कमाना है, तो organised, public, private, unorganised. The right answer is public sector, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा, पब्लिक सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जहां पे प्रॉफिट मोटिव नहीं होता, पहला मोटिव क्या होता है, सर्विस प्रोवाइड करना, ठीक है। अब एक और सवाल लो, असर्शन रीजन अच्छा वाला क्या है, government needs, government needs to pay attention to the aspect of human development such as availability of safe drinking water, housing facilities for the poor, food and nutrition, ठीक है। तो गवर्नमेंट को इस चीज पे ध्यान देना चाहिए, ये स्टेटमेंट सही है, बहुत सही है, देना चाहिए, ठीक है। अगर गवर्नमेंट को ध्यान नहीं तो हम याद दिला दें कि गवर्नमेंट को इन सारी चीजों पे ध्यान देना चाहिए। तो असर्शन इज राइट. रीजन देखो, private sector can not offer development. अब यहां क्वेश्चन मार्क है, क्यों? क्योंकि अभी हमने क्या पढ़ के आया कि प्राइवेट सेक्टर जो है ना, प्राइवेट सेक्टर जो है, बड़ी बिग प्राइवेट कंपनी जो है वो भी कंट्री के डेवलपमेंट में नॉट डायरेक्टली तो इनडायरेक्टली तो कंट्रीब्यूट कर ही रही है, ठीक है। तो अगर ये स्टेटमेंट हम देखेंगे तो ये स्टेटमेंट अपने आप में गलत है कि private sector can not offer development. तो क्या हो रहा है यहां पे कि assertion is true but reason is false, तो राइट आंसर तो ये हो जाएगा। अब क्या होना चाहिए, अगर ये असर्शन का सही रीजन क्या होना चाहिए, दो मिनट के लिए ऐसे भी सोच के देखो कि सर ये असर्शन का अगर सही रीजन होता तो वो क्या होता। देखो, the government needs to pay attention to the aspect of human development such as availability of safe drinking water, housing facility for the poor and food and nutrition. Because assertion सही क्या होना चाहिए अगर होता तो, because private sector can not offer all these services at a reasonable cost, ठीक है। Private sector is not having the preferences to provide these services. Private sector की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती ना, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि गवर्नमेंट को ये सारी चीजें प्रोवाइड करना चाहिए because it is the responsibility of the public sector, it is the responsibility of the government to provide the basic services to to its citizens. आगे समझ में अगर रीजन सही होता तो ये होता। बाकी इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, सी। क्यों? क्योंकि असर्शन तो सही है लेकिन रीजन क्या है, फॉल्स है। A is true and R is false. Fine. अगला सवाल देखो, अगला सवाल क्या है, why some services are required to be owned, controlled and managed by the government. अभी जो हम पढ़ के आए पीछे उससे जुड़ा हुआ है थोड़ा सा कि ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि कुछ सर्विसेज जो है, ठीक है, कुछ सर्विसेज किसके द्वारा ओन, मैनेज्ड और कंट्रोल्ड होना चाहिए गवर्नमेंट के द्वारा, कि गवर्नमेंट कुछ सर्विसेज पे क्यों ध्यान दे। तो एक चीज सुन लो यहाँ पे, थ्योरी पार्ट जो इंपॉर्टेंट अच्छे से, कि क्या होता है ना कि कुछ सर्विसेज हम देश में जब देखते हैं तो कुछ सर्विसेज प्राइवेट सेक्टर भी प्रोवाइड कर सकता है, गवर्नमेंट सेक्टर भी प्रोवाइड कर सकता है, लेकिन वहां पे गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट अपना आ, मतलब कह सकते हैं कि गवर्नमेंट की प्रेफरेंस बन जाती है कि जैसे हेल्थ, एजुकेशन, इनमें क्या है गवर्नमेंट ध्यान दे। क्यों? क्योंकि प्राइवेट सेक्टर अगर इन सारी सर्विसेज को प्रोवाइड करेगा तो वो महंगी हो जाएगी। महंगी हो जाएगी मतलब जो एक बड़ा सेक्शन हमारी कंट्री में जो अफोर्ड नहीं कर सकता है उस रेट पे, वो वंचित हो जाएगा, और बेसिक सर्विसेज से वंचित होना मतलब they are deprived from their right to life, ठीक है, जो कि गलत है। तो सेंस में गवर्नमेंट को ध्यान देना चाहिए, ठीक है। तो स्टेटमेंट्स देखो, government do not allow the private sector है, ठीक है। तो कुछ सर्विसेज इसलिए प्रोवाइड की जा रही है, ओन की जा रही है, कंट्रोल की जा रही है, क्योंकि गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर को अलाउ नहीं कर रही है। चलो इस स्टेटमेंट को डाउट में रखते हैं हम, ठीक है। फिर क्या है, private sector will provide those services at will not provide those services at at reasonable cost. ये पॉइंट सही है क्योंकि गवर्नमेंट को वो कुछ सर्विसेज ओन करना पड़ेगी, कंट्रोल करना पड़ेगी, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर अगर वो सर्विसेज देगा तो वो रीजनेबल कॉस्ट पे नहीं देगा। फॉर एग्जांपल जैसे क्या होता है, ड्रिंकिंग वाटर की बात करें ना हम, वो सेफ ड्रिंकिंग वाटर अगर आप प्राइवेट सेक्टर के भरोसे छोड़ दोगे महँगा हो जाएगा, हर इंसान को पानी नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो इसके लिए गवर्नमेंट क्या करती है, इंटरवीन करती है, गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट करती है, ठीक। ट्रांसपोर्टेशन की भी बात करो, बेसिक सर्विसेज में आ जाता है, और अगर सस्ते रेलवेज नहीं होंगे, ठीक है, तो क्या होगा, हर इंसान थोड़ी ना ट्रैवल कर पाएगा, वो कहानी रहती है। It is the responsibility of government to spend on certain basic services, ठीक है। गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी क्यों, क्योंकि अल्टीमेटली गवर्नमेंट को पैसा कहां से मिल रहा है, हम ही लोगों से मिल रहा है ना, तो ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है। हमारा कह सकते हैं कि एक देश है, देश की जो जनता है, देश की जनता के माता पिता कौन, सरकार, ठीक है। क्यों, क्योंकि ultimately we we are going to expect from whom, from the government. Private sector से आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो हमें फ्री में सारी चीजें बांट दे, वो तो आउट ऑफ जेनरसिटी अगर करना चाहे तो कर देगा, उनकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती है, लेकिन गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। तो ये स्टेटमेंट भी सही है, ठीक है, ये स्टेटमेंट भी सही है। हमें क्या पता करना है कि why some services are required, तो ये सारे स्टेटमेंट सपोर्ट कर रहे हैं गवर्नमेंट के स्टेटमेंट को, ठीक है। The private sector may not continue their production और बिजनेस गवर्नमेंट और business if government does not encourages, ठीक है, if government does not encourages, ये चीज ध्यान रखना, डज not, ठीक है, एंकरेजेस। अब क्या होता है कि कुछ सर्विसेज गवर्नमेंट को इसलिए मैनेज करना पड़ती है, कंट्रोल करना पड़ती है, अगर गवर्नमेंट नहीं मैनेज करेगी ना तो प्राइवेट सेक्टर भी अपने आप को ऑपरेट नहीं करवा पाएंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे सस्ता इलेक्ट्रिसिटी अगर गवर्नमेंट नहीं देगी तो प्राइवेट सेक्टर भी पैरिश हो जाएंगे। तो इसके कारण से कुछ सर्विसेज में क्या करना पड़ता है, गवर्नमेंट को उतरना ही पड़ता है, ठीक है। छोटी छोटी इंडस्ट्री नहीं चल पाएगी अगर इलेक्ट्रिसिटी महंगी हो जाएगी तो, ठीक है। तो ये तीन स्टेटमेंट बी सी डी क्या है, बी सी डी अपने इस क्वेश्चन वाले स्टेटमेंट को सपोर्ट कर रहे हैं। तो देखो अब ए जो है ना, तो ये बिना सर पैर का ऑप्शन है, क्यों, क्योंकि government do not allow the private sector, private sector को ऐसा गवर्नमेंट कभी रोकती नहीं है ना कि आप मत करो काम। हमारे यहाँ क्या देखोगे आप, मिक्स्ड इकोनॉमिक मॉडल है, सोशलिस्ट कंट्री नहीं है ना कि जहां पे गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर दोनों ही क्या है, आ, आ, मतलब गवर्नमेंट के द्वारा ही ओन्ड है, या फिर कैपिटलिस्ट कंट्री हो कि जहां पे सिर्फ प्राइवेट प्लेयर्स को ही छोड़ दिया जाए। तो मिक्स्ड इकोनॉमिक मॉडल में गवर्नमेंट भी कुछ जिम्मेदारियां संभालती है और प्राइवेट सेक्टर को भी अलाउ कर देती है। जैसे हॉस्पिटल जो है तो आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स भी मिलेंगे, प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी मिलेंगे, जो अफोर्ड कर सकते हैं और प्राइवेट सर्विसेज लेते हैं, ठीक है। ये सारी कहानी थी। अब अगर जैसे आप देखोगे तो इसमें से BCD is the right answer for this question. तो बीसीडी दिख रहा है कहीं, B, B is the right answer for this question, B is the right answer for this question. अगला सवाल, मतलब अगला सवाल खत्म यहाँ पे, ठीक है। तो देखो हमने बहुत सारे एमसीक्यूज डिस्कस करें और इन बहुत सारे एमसीक्यूज देखो नंबर्स पे मत जाना, बहुत सारे एमसीक्यूज का एक सीधा सा ऑब्जेक्टिव होता है कि एक बार चैप्टर पूरे, ठीक है, east west north south dimension में चैप्टर कवर कर लो। मेरा ऑब्जेक्टिव ये होता है और मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि आप भी उस ऑब्जेक्टिव को समझ पा रहे हैं, उस तरीके से अपना चैप्टर कंप्लीट कर पा रहे हैं। पूरा Revision हो गया, सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो बन सकते हैं, इसके बाहर भी बहुत सारे। देखो मैं गारंटी नहीं दे रहा हूं आपसे, ठीक है, जो बात है सही बात है कि मैंने जो एमसीक्यू करवा दिया बस वही आएंगे, लेकिन हाँ इस चीज की गारंटी ले रहा हूं कि जिन जिन टॉपिक्स को हमने टच किया है ना उन टॉपिक्स के बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि हमने हर टॉपिक को टच किया है, ठीक है। तो इसी तरह से हमारा ये चैप्टर जो होता है कंप्लीट होता है। फाइन, यही जो आ, मतलब सीरीज है हमारी, ठीक है, इसी कंटिन्यूशन में क्या आपको सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे, ठीक है। और मैं उम्मीद करता हूं कि आपने थ्योरी पार्ट पढ़ी है, वीडियोस देखे हैं, और एमसीक्यू जो है तो मल्टीपल चैप्टर्स जो आपके आने वाले हैं टर्म वन के एग्जाम में, उन सभी चैप्टर्स के एमसीक्यू बना चुका हूं। तो अगर जो वीडियोज नहीं देखे तो उन वीडियोज को देखिए और अपना सिलेबस आसानी से कंप्लीट कीजिए, अपने आप को प्रिपेयर कीजिए किस चीज के लिए, अपने आप को प्रिपेयर कीजिए आने वाले एग्जाम्स के लिए, ठीक है। बेफिक्र रहिए, मैं हूं जब तक आपके साथ, आपको सोशल साइंस की बिल्कुल चिंता नहीं करना है, ठीक है। तो बाबू हमारा ये चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट हुआ है। ऐसे ही आपको और एग्जाम पैक वीडियोस मिलते रहेंगे जिसमें और नए नए चैप्टर्स आते रहेंगे। ये सारे वीडियोस आपको यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं, ठीक है। इन सारे वीडियोस को आप देख सकते हैं जब इच्छा हो। रात में दो बजे उठ के देखना है तो रात में दो बजे उठ के देखो, बस पढ़ने की इच्छा होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा क्या है, इसके अलावा आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जा सकते हैं जो है magnet brains डॉट कॉम। रास्ता क्या है, गूगल पर सर्च करो, सिंपल गूगल पर सर्च करोगे magnet brains डॉट कॉम, वहां पर आपके सामने एक वेबसाइट आएगी, उस पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, क्लासेस आ जाएंगे, अपनी क्लास को सेलेक्ट करो और सारे सब्जेक्ट्स आ जाएंगे, टॉपिक्स आ जाएंगे, जो पढ़ना है जैसे पढ़ना है बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के आराम से आप वेबसाइट के थ्रू भी पढ़ सकते हैं सारा सब कुछ, ठीक है। टॉपिक सब टॉपिक सब कुछ मिल जाएगा, आराम से देखो, सिलेबस कंप्लीट करो, अपने आप को प्रिपेयर करो। फाइन, अपने जूनियर सीनियर्स और क्लास वालों को सभी को बता देना, क्योंकि किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सब कुछ Magnet Brains पर अवेलेबल है, ठीक है। तो signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.